बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं Eid Saleem, welcome to my YouTube channel Novel Orchard. कैसे हैं आप सब लोग? जी तो गाइस, अभी हमने न्यू नॉवल स्टार्ट करना है, तो उससे पहले अगर आपने मेरे channel novel orchard को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे, और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूला करें। बाकी ऐसे है कि कमेंट सेशन एंड पे नावल पढ़ते हैं। एसपी कासिम अली इस वक्त अपनी तमाम पुलिस फोर्स के साथ अपने एक अहम केस के ऑपरेशन के लिए बिल्कुल तैयार खड़ा था और तमाम पुलिस फोर्स मुस्तैद खड़ी इसके एक इशारे की मुंतज़िर थी। ये किसी मुजरिम का बंगला था। यहाँ पर बहुत से गैर कानूनी कामों की सरगर्मियाँ देखने में आई थी। एसपी कासिम अली बहुत दिनों से इस केस पर काम कर रहा था। तमाम मालूमात हासिल करने के बाद इसे पता चला कि वो शख्स इन दिनों मुल्क से बाहर गया हुआ है। अगर वो इसकी गैर मौजूदगी में इसके बंगले पर चढ़ाई करता तो यकीनन वो बड़ी आसानी और बड़ी सफाई से बच निकलता, बल्कि हो सकता था कि वो दोबारा वतन वापस ही ना आता। इसलिए इसने कुछ अर्से खामोशी से इसकी वापसी का इंतज़ार किया और इसके इंतज़ार का सिला ये मिला कि वो पिछले तीन रोज़ से वतन वापस आया हुआ था और आज खुशकिस्मती से अपने बंगले पर भी मौजूद था। एसपी कासिम अली के खुफिया ज़राए के मुताबिक इस वक्त इस मुजरिम का रंगे हाथों पकड़े जाने का सौ फ़ीसद यकीन था। सो इसने आज रात चढ़ाई करने का फ़ैसला किया और इस वक्त अपने मंसूबे के मुताबिक वह इस बंगले को चारों तरफ से घेर चुके थे। क्योंकि दूसरी तरफ से भी जवाबी कार्रवाई के पूरे पूरे इम्कानात थे, इसलिए एसपी कासिम अली ने हर तरफ से इत्मीनान करने के लिए इस बंगले का खुद चारों तरफ से जायज़ा लेना चाहा और इसके लिए वह खुद मोबाइल जीप से उतरा है। सर, मैं भी आपके साथ हूँ। एस एच ओ इरफान आज़म भी जीप से उतरा। लेकिन एसपी कासिम अली ने कुछ कहना चाहा, लेकिन इरफान आज़म ने थोड़ी बहुत बेतकल्लुफ़ी होने की वजह से इसकी बात दरमियान में रोक दी। सर, हमारे लिए ऑपरेशन ही अहम नहीं है, हमारे लिए तो आपकी ज़िंदगी भी बहुत अहम है। एस एच ओ इमरान इरफान आज़म ने एहतरामन कहा। नहीं, मेरी ज़िंदगी इतनी अहम नहीं है जितनी मेरी नज़र में ये इस ऑपरेशन की अहमियत है, क्योंकि इस ऑपरेशन से कई और ज़िंदगियाँ भी जुड़ी हुई हैं जिन्हें इस ऑपरेशन के बाद खुलकर जीने और सांस लेने की नवीद मिलेगी। कासिम अली जैसा ऑफिसर इरफान आज़म ने अपने इतने सालों की सर्विस में आज तक नहीं देखा था। निडर भी और आजिज़ भी, पत्थर जैसा सख्त और रेशम जैसा नरम, किसी के हक़ के लिए डट जाने वाला, इंसाफ पसंद और असूल परस्त। बात असूल की होती तो राय ज़रा भी नहीं देता था, हाय अल्लाह। और जिसे राय देता था इसे हैरत में डाल देता था। इसकी शख्सियत बहुत गंभीर थी। एसपी कासिम अली और एस एच ओ इरफान आज़म दोनों एक साथ चलते हुए बंगले के दाएं तरफ से जायज़ा लेते हुए पीछे की तरफ आ गए थे। इस बंगले के चारों तरफ पे सड़क थी। ये बंगला रहायशी इलाके के सबसे आखिरी सिरे पर था, इसलिए वो लोग आसानी से अपनी कार्रवाई मुकम्मल कर देते। हालांकि इन्हें आसपास रहाइश पजीर शहरियों के आराम का भी बहुत ख्याल रखना पड़ा था और इसी ख्याल की वजह से ज़्यादा एहतियात की जा रही थी। वो इस बंगले के चारों चार तवील तरीन चार दीवारी के साथ साथ चलते हुए बाएं तरफ बढ़ रहे थे, जब इन दोनों को किसी के भागते कदमों की आवाज़ सुनाई दी। वो दोनों एकदम चौकन्ने हो गए। दोनों ने अपने अपने पिस्तौल भी सामने कर लिए। ये भागने की आवाज़ किस तरफ से आ रही है? एस एच ओ इरफान आज़म इस कदर संगीन और ख़तरनाक सूरत हाल की वजह से थोड़ा घबरा गया था। लेकिन हाय हाय, एक मिनट यार, एस पी, ओहो एक मिनट, कितने गया? हाँ हाँ, मेरा रिकॉर्डिंग वाला कितने गया? लेकिन एसपी कासिम अली पूरे एतमाद से हर तरह की सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार था।
आवाज़ बाएं तरफ से आ रही। इसकी आवाज़ इसने आवाज़ की सिमत खोजी और साथ ही कदम आगे बढ़ा दिए। इससे पहले कि वह इसकी आवाज़ की सिमत झाँक के देखता, वो एकदम सड़क से मुड़ते हुए धड़ाम से इसी के साथ टकराया था। एसपी कासिम अली ने इस अफ्ताद पर बमुश्किल अपने कदमों को गैर मुतवाज़िन होने से रोका, वरना यकीनन वो भी ज़मीन बोस हो चुका था। कौन? दहशत ज़दा सी नस्वानी आवाज़ सुनाई दी तो पता चला कि मुकाबिल एक नस्वानी पैकर है जिसका दिमाग इसके फौलादी जिसका वजूद इसके फौलादी जिस्म से टकरा जिसका दिमाग इसके फौलादी जिस्म से टकराने के बाद चकरा गया था। कौन हो तुम? इसने कपकपाती आवाज़ में दोबारा पूछा, लेकिन मज़ीद कदमों के भागने की आवाज़ सुनकर एसपी कासिम अली ने इसके मुंह पर अपनी मजबूत हथेली जमा कर इसकी आवाज़ का गला घोंट दिया, जिस पर इस लड़की ने एहतजाज करना चाहा, मगर अपना पिस्तौल इसकी कनपटी पर टका कर इसके सारे एहतजाज ख़त्म कर चुका था। तुम जो भी हो खामोश रहो, यहाँ इस वक्त तुम्हारी ज़रा सी भी आवाज़ क़यामत बरपा कर सकती है। एसपी कासिम अली की सरगोशी नुमा आवाज़ इस लड़की के बेहद करीब सुनाई दी थी, क्योंकि इसने इस लड़की को तकरीबन अपने बाजू के हसार में जकड़ा हुआ था। बंगले के पीछे की तरफ काफ़ी अंधेरा था, इसलिए वो एक दूसरे को साफ और वाज़ेह नहीं देख सकते थे। इस लड़की का कंधा एसपी कासिम अली के सीने से टकरा रहा था और वो कनपटी पर पिस्तौल होने की वजह से एहतजाज भी नहीं कर पा रही थी। एस एच इरफान आजम, इसने गर्दन तिरछी करके पुकारा। यस सर, दूसरी तरफ से मुस्तैद सी आवाज़ सुनाई दी। इस लड़की के पीछे आने वालों को अरेस्ट करो, लेकिन सुनो आवाज़ नहीं आनी चाहिए, इसने हुक्म दिया। और वो लड़की इसकी बात और अंदाज से समझ गई कि वो कोई और नहीं बल्कि पुलिस ऑफिसर है, इसलिए इसे ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ का एहसास हुआ था। लेकिन दूसरे पल इसे कई ऐसे पुलिस ऑफिसर भी याद आए जिनके कारनामों में अक्सर अखबारात के सफ़ात स्याह नज़र आते थे, सो वो फिर से खौफजदा हो गई। ओके सर, इरफान आजम कहकर एक तरफ किया था और अगले पाँच मिनट में इसने तीन आदमियों को गिरफ्तार कर लिया जो इस लड़की का पीछा कर रहे थे। इनको जीप में बिठाओ, इसने मजीद हिदायत जारी की। Okay sir, S H O Irfan Azam इसके हर हुक्म की तामील कर रहा था क्योंकि यही इसकी ड्यूटी थी। इन तीनों को हवालात में बंद करो और इनको मेरे आने तक मेरे रूम में बिठाओ। इसने इस लड़की की सिमत इशारा किया। इस लड़की ने कुछ हरकत करने की कोशिश की, लेकिन एसपी कासिम अली ने इसकी कनपटी पर पिस्तौल से थोड़ा दबाव डाला। मैं आपके साथ इज्जत से पेश आ रहा हूँ कि आपको हवालात में बंद ना किया जाए, इसलिए आप भी इज्जतदारों जैसा मुजाहरा कीजिए और ख़ामोशी से बैठकर कोई भी वावेला किए बगैर मेरी वापसी का इंतज़ार कीजिए। एसपी कासिम अली को इस लड़की की हरकत और सकनात देखकर यह एहसास हो चुका था काफ़ी जज्बाती और जल्दबाज थी और कुछ बेखौफ भी। इस लड़की ने सर उठाकर एसपी कासिम अली को देखना चाहा, लेकिन अंधेरे की बदौलत देख नहीं पाई। वो इसे अपनी पिस्तौल के साथ में अपने बाजू के हसार से आज़ाद कर चुका था। ले जाइए इन्हें और हाँ ध्यान रहे ये खातून है। इसने इसकी जिम्मेदारी एस एच ओ इरफान आजम को सौंपी। ओके सर, इसने मुअद्दब से अंदाज में सर हिलाया और जैसे इस लड़की को जीप में बिठाने के बाद जीप स्टार्ट की गई, वो भी पलट कर दोबारा इस बंगले की तरफ आ गया। ਕਿਹੜੀ ਕੁੜੀ ਆ ਗਈ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਨੂੰ? सर आपने एस एच ओ इरफान आजम को क्यों भेज दिया? डी एस पी इजहार खान भी करीब आ गए थे। जीप में एक लड़की थी और इस वक्त किसी भी लड़की का यहाँ रुकना मुनासिब नहीं था और कुछ ही देर में यहाँ कोई भी बंगला हो सकता हंगामा हो सकता है और इस हंगामे के बाद मीडिया वालों की तेज़ धार आंखें और ज़ुबानें खुल जाएंगी। वो किस वक्त किसको अपनी लपेट में ले लें कुछ पता नहीं चलता, इसलिए मैंने इस लड़की को पुलिस स्टेशन भेज दिया। और अगले सात मिनट में वाकई ऐसा हंगामा बरपा बरपा हुआ कि पूरा इलाका फायरिंग की गूंज से लरज़ उठा। दोनों तरफ से हार नहीं मानी जा रही थी, इसलिए ऑपरेशन बहुत तवील दौरानिये पर मुहीत हो गया, लेकिन आखिरकार कामयाबी एसपी कासिम अली का मुकद्दर ठहरी। वाह, बड़ा डेडिकेटेड निकले।
ਤੇ ਜਾਂਬਾਜ਼ ਨਿਕਲਿਆ। पुलिस स्टेशन में खलबली सी मची हुई थी। हर तरफ भाग दौड़ और अफरा तफरी का सा आलम था। पुलिस, मुजरिम और मीडिया एक ही जगह पर मौजूद जैसे महफिल लगाए हुए थे और वो अंदर बैठी बाहर की सूरत हाल अंदाजे से नोट कर रही थी। इसे यहाँ बैठे हुए तकरीबन तीन घंटे हो चुके थे, लेकिन जिसने इसे अपनी वापसी का इंतज़ार करने को कहा था, इसका फ़िलहाल दूर दूर तक कोई अता पता ही नहीं था। और बाहर जो हंगामे हो रहे थे इनको देखकर नहीं लगता था कि अगले तीन घंटे भी इसकी आमद का कोई इम्कान होगा। वो बैठे बैठे उकताने लगी। इसकी परेशानी पर सलवटें नमूदार हो चुकी थी। इसका जी चाह रहा था कि उठकर भाग जाए, लेकिन ये भी सच था कि यहाँ से भागना भी आसान नहीं था, क्योंकि पहले तो इसका पीछा तीन आदमियों ने किया था, लेकिन अब इसका पीछा तीस आदमी भी कर सकते थे। और दूसरा खतरा ये भी था कि अगर इस कमरे से बाहर निकलती तो यकीनन मीडिया वाले इसे घेर लेते और पूछ शुरू कर देते कि वो कौन है, कहाँ से आई है और यहाँ किस सिलसिले में मौजूद है, क्या चक्कर था, क्या मामला था। आखिर मीडिया वालों के इन्हीं मुतवक्का सवालों का सोच कर इसने अपने उठने और बाहर निकलने का इरादा मुलतवी कर दिया और दोबारा से इस ऑफिसर का इंतज़ार शुरू कर दिया जिसको इसने अंधेरे के बायस ठीक तरह देखा भी नहीं था। दादा साहब, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप परेशान हो, मैं बस थोड़ी देर तक घर आ रहा हूँ। एसपी कासिम अली मोबाइल फ़ोन पर किसी से बात करते हुए अंदर दाखिल हुआ और ना चाहते हुए भी अपनी जगह से खड़ी हो गई, जबकि फ़ोन पर मसरूफ़ एसपी कासिम अली ने इसे हाथ के इशारे से बैठते रहने का इशारा किया। वो दोबारा बैठ गई और एसपी कासिम अली अपनी वसी और इस टेबल की तरफ घूमकर अपनी कुर्सी की सिमत आया और इसके बिल्कुल मुकाबिल बैठ गया। इसकी नज़रें अपने सामने बैठे एसपी कासिम अली के चेहरे पर उलझ रही थी। दादा साहब, मैं कह रहा हूँ ना, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप फिक्र ना करें, बस थोड़ी देर की बात है, मैं आ रहा हूँ, नमाज एक साथ ही पढ़ेंगे। वो अपनी मजबूत कलाई पर बंधी हुई घड़ी देखते हुए फ़ोन पे अपने मुखातिब को तसल्ली दे रहा था। यूनिफॉर्म में मलबूस शानदार शख्सियत के हामिल एसपी कासिम अली को पहचानने की कोशिश कर रही थी, क्योंकि इसने कैप भी पहनी हुई थी, इसलिए पहचानने में थोड़ी दिक्कत हो रही थी। जी अल्लाह हाफिज़, इसने मुख्तसर सा कहते हुए फ़ोन बंद कर दिया। गहरी सांस खींचते हुए मोबाइल फ़ोन टेबल पर रखा और फिर अपनी कैप भी उतार कर साइड पर रखी। अस्सलाम वालेकुम। एसपी कासिम अली को यह भी याद था कि इसने अंदर दाखिल होते हुए सलाम नहीं किया था। वालेकुम अस्सलाम। वो बमुश्किल अपने होंठों को जंबिश दे पाई। जी खातून, कहिए क्या मसला आपका, कौन लोग थे जो आपका पीछा कर रहे थे? एसपी कासिम अली कहते हुए इसकी सिमत मुतवज्जह और फिर मुंजमद होकर रह गया। इसकी एक सरसरी नज़र ने दस सालों का अरसा दस सेकंड में तय किया था। वो पहचान जो इसके लिए मुश्किल हो रही थी वो एसपी कासिम अली की यूँ आसान साबित हुई जैसे भी दस घंटे पहले की बात हो। आपका नाम? इसने अपने यकीन पर तस्दीक की मोहर चाही। ज़रनिगार नवाज़। ज़रनिगाह नवाज़। इसने यकीन के ताबूत में अपने नाम की आखिरी कील ठोंक दी। एसपी कासिम अली ने एकदम अपने दोनों हाथों की मुट्ठियाँ ज़ोर से भेंचते हुए लब भी भेंच लिए और साथ ही अपना सर भी झुका लिया ताकि इसके चेहरे के तासुरात न दिखाई दे सके। एसपी साहब, आप खामोश क्यों हो गए? वो उलझ कर बोले। इसके सवाल पर एसपी कासिम अली ने फ़ौरन सर उठाकर बराह रास्त इसकी आंखों में देखा। उसकी लाल सुर्ख अंगारा सी दहकती आंखें देखकर अंदर ही अंदर दहल की जब भी नज़र चुराने के लिए चेहरा झुका लिया। वो इसके गुस्से पर हैरान भी थी। आप जानती हैं मैं कौन हूँ? वो बड़े ज़ब्त से बोल रहा था। नहीं, इसने जवाबन नफ़ी में गर्दन हिलाई। मौलवी इमाम दीन का पोता हूँ मैं, एसपी कासिम अली। इसने अपना तारुफ नहीं करवाया था, बल्कि ज़रनिगाह नवाज़ के सर पर एक हैवी वेट बम ब्लास्ट किया था। इसने एक झटके से सर उठाकर एसपी कासिम अली की फटी फटी आंखों से देखा। कोई तो गड़बड़ा दिया। एसपी कासिम अली मौलवी इमाम दीन का पोता?
वो शशदर सी से देखे जा रही थी जिसका दिमाग माउफ हो चुका था। ज़ुबान गुंग हो चुकी थी, वो कुछ भी कहने के काबिल नहीं रही थी। वक्त का पहिया घूम के कहाँ से कहाँ आन ठहरा था। हम्म। ਚਲੋ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੁਣ ਵਕਤ ਦਾ ਪਹੀਆ ਜਿਹੜਾ ਘੁੰਮਿਆ ਨਾ, ਉਹ ਵਕਤ ਦਾ ਪਹੀਆ ਘੁੰਮਿਆ ਤੇ ਪਾਸਟ जा रहे देख। क्या बात है नवाज़, तुम कुछ परेशान लगते हो। मलिक नवाज़ अहमद अपने डेरे पर बैठे खामोशी से किसी सोच में गुम सिगरेट पी रहे थे, जब इनके अब्बा जी और बड़े भाई मलिक इम्तियाज़ भी वहीं चले। कुछ नहीं, मलिक नवाज़ अहमद सिगरेट बुझा कर सीधे हो बैठे। तुम्हारी परेशानी तुम्हारे चेहरे से साफ नजर आ रही है और तुम कहते हो कुछ नहीं। मलिक इम्तियाज़ अहमद ने इनके बराबर सुर्ख रंग की पायों वाली चारपाई पर बैठते हुए इनके कंधे पर हाथ रखा। इनके अब्बा जी मलिक खुर्शीद अहमद दूसरी चारपाई पर बैठ चुके थे और डेरे पर काम करने वाले मुलाजिम ने फ़ौरन इनके सामने ताज़ा तैयार किया गया हुक्का ला रखा। हुक्का इनका शौक और इनके डेरे की पहचान थी। मेरी परेशानी आप लोग नहीं समझेंगे, मलिक नवाज़ अहमद ने नफ़ी में सर हिलाया। अरे बाबा, समझाओगे तो समझेंगे ना, मलिक इम्तियाज़ अली इसरार कर रहे थे, इन्हें बोलने पर उकसा रहे थे। भाई साहब, मैं ज़रनिगा की वजह से परेशान हूँ, आज फिर दूसरी मरतबा मैट्रिक में फ़ेल हुई है, आखिर क्या बनेगा इसका? मलिक नवाज़ अहमद अपनी इकलौती बेटी के लिए हद दर्जा परेशान हो रहे थे। इन्हें इसकी तालीम की फ़िक्र थी क्योंकि वह तालीम से कोसों दूर भागती थी। इसे पढ़ाई में कोई दिलचस्पी नहीं थी। इसी अदम दिलचस्पी की वजह से वो दो मरतबा मैट्रिक में फ़ेल होने की सनद हासिल कर चुकी थी। बस इतनी सी बात के लिए परेशान हो? मलिक इम्तियाज़ अहमद ने जैसे मजाक उड़ाया था। ये इतनी सी बात नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है तालीम के बगैर, और वो तालीम की तरफ ध्यान ही नहीं देती, वो इस वैल्यू को समझ नहीं रही। मलिक नवाज़ अहमद खुद पढ़े लिखे आदमी थे, इसलिए बेटी को भी पढ़ा लिखा और बाशऊर देखने का शौक था। नवाज़ अहमद, मैट्रिक तो, तो तक तो पहुंच ही गई है ना, चाहे फेल हुई है चाहे पास। तुम समझो कि इसने मैट्रिक कर ली और बच्चों के लिए मैट्रिक ही काफ़ी होता है। ज़्यादा स्कूल और कॉलेजों के झंझट पालने की ज़रूरत भला क्या है? इसने कौन सा कहीं नौकरियाँ करनी, शादी के बाद बच्चे ही पालने हैं ना। मलिक इम्तियाज़ अहमद ने सिरे से बात ही ख़त्म कर डाली, लेकिन इनको इस बात से इख्तलाफ था। तालीम सिर्फ नौकरियाँ करने के लिए हासिल नहीं की जाती, तालीम के और भी बहुत से फ़वाइद हैं जिनको आप यकीनन नहीं जानते और ना ही समझते हैं। ज़रनिगा मेरी इकलौती बेटी है, मेरी इकलौती वारिस, मेरे बाद मेरा सब कुछ इसी का, इसी ने संभालना, और अगर वही अनपढ़ रही तो क्या कर पाएगी भला, कैसे संभालेगी सब कुछ, और अच्छा बुरा अपना अच्छा बुरा भी नहीं समझ सकेगी। और मैं ये नहीं चाहता कि मैं इसे समझ बूझ देना चाहता हूँ, क्योंकि वो इतनी नादान और मनमौजी से कि इसे जो भी कहा जाए वो बिना सोचे समझे कर गुजरती है, और मैं चाहता हूँ कि वो कुछ समझदार हो जाए। मलिक नवाज़ अहमद ने सो, की सोच ने जहाँ मलिक इम्तियाज़ अहमद के जहन में ख़तरे की घंटी बजाई, वहीं मलिक खुर्शीद अहमद को मुत्तफ़िक होने पर मजबूर कर दिया। हम्म, ठीक कहते हो तुम, ज़माना बहुत चालाक और चालाक के साथ चालाक होकर ही चलना पड़ता है, वरना इंसान मात खा जाता है। अब्बा जी ने सर हिलाते हुए इत्तफाक किया। लेकिन अब्बा जी, मुझे इस मसले का कोई हल नहीं मिल रहा। वो मत फ़क्कर थे, कैसा हल ढूंढ रहे हो? इसकी उस्तानियाँ क्या कहती हैं? वो हुक्का गड़गड़ाते हुए पूछ रही थी। वो कहती है कि इसे पढ़ाई में किसी की मदद की ज़रूरत है जो इसे समझा बुझा कर पढ़ने पर आमादा करे और अच्छे तरीके से पढ़ाए, मतलब कि इसे ट्यूशन की ज़रूरत है। तो ठीक है ना, किसी से कह दो रोज़ाना इसे ट्यूशन पढ़ा दिया करे, वो लापरवाही से बोले। लेकिन किससे कहूँ, यहाँ इतना पढ़ा लिखा है कौन, और अगर कोई है भी तो किसी पर भरोसा करना आसान भी नहीं है, जवान बेटी का मामला आकर। मलिक नवाज़ अहमद को हर तरह की फ़िक्रें घेरे हुई थी। अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब, मौलवी इमामुद्दीन की आवाज़ पर वो तीनों ही चौंके। मौलवी साहब को देख कर मलिक नवाज़ अहमद एहतरामन अपनी जगह से खड़ा हो गया।
वालेकुम अस्सलाम मौलवी साहब, आइए तशरीफ़ रखिए। इन्होंने मौलवी साहब को अपनी जगह पेश की। जज़ाकल्लाह, आप बैठिए मलक साहब, मैं इधर ही ठीक हूँ। मौलवी साहब ने मलिक खुर्शीद अहमद के मुकाबले वाली चारपाई पर बैठते हुए कहा। कहिए मौलवी साहब कैसे आना हुआ? अब्बा जी इनसे खुद पूछ रहे थे। मलिक साहब मस्जिद से नमाज़ पढ़ कर निकला तो कि आपकी हवेली की मुलाजमा बहू बेगम का पैगाम लेकर पहुँच गया। आज जुमेरात है, शायद दुआ करवाना इन्होंने अपने माँ बाप के एहसाल सवाब के लिए। मौलवी साहब ने अपनी आमद की वजह बताई। हाँ हाँ, फ़ाखरा ने आज सुबह ही कुरान पाक ख़त्म किया, आप जाइए हवेली के अंदर चले जाइए। मलिक इम्तियाज़ अहमद बीवी का जिक्र आते फ़ौरन बोल उठे। जी मैंने सोचा पहले आपसे इजाज़त ले लूँ। मौलवी साहब आहिस्तगी से बोले। अरे मौलवी साहब, इसमें इजाज़त कहाँ से आ गई? आप हमारे बुज़ुर्ग हैं, हमारे उस्ताद हैं, बल्कि हमारे बच्चों के भी उस्ताद हैं। आपके लिए हवेली के दरवाज़े हर वक्त खुले। मलिक इम्तियाज़ अहमद ने काफ़ी एहतराम और खुश दिली से कहा। अल्लाह आपको ज़िंदगी दे, हदायत दे, सीधी राह पे चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। वो भी जवाबन ने दुआ देते हुए खड़े हो गए। रुकिए मौलवी साहब। अब्बा जी की आवाज़ पर मौलवी साहब के कदम ठिठक कर रुक गए और इन दोनों भाइयों ने भी चौंक कर देखा। जी हुक्म मलिक साहब। बैठिए। इन्होंने इनको दोबारा बैठने का इशारा किया। जी, वो सर हिलाकर बैठ गए। आपका एक पोता भी है ना, खादिम अली का बेटा? जी जी, माशाअल्लाह जवान हो चुका है अब तो, मौलवी साहब ने खुशी खुशी बताया। सुना था शहर में पढ़ रहा है वो। वो हुक्के का कश लेते हुए धुआं खारिज करते हुए बोले। जी पढ़ रहा है अभी। आजकल कहाँ है? घर पे ही होता है, इसने कहाँ जाना भला, यूनिवर्सिटी के बाद शाम तक घर वापस आ जाता है। अच्छा, इतना लंबा सफ़र तय करके आता था रोज़ाना? इन्हें हैरत हुई। जी मलक साहब, पहले हॉस्टल में रहता था, लेकिन अब हॉस्टल का खर्चा ज़्यादा हो गया, मजबूरी है इसलिए वापस आना पड़ता है। हम्म, यानी कि काफ़ी मेहनती बच्चा है। मलिक खुर्शीद अहमद के लहजे में सत्ताइश थी। मेहनती भी और साबिर और शाकिर भी, मौलवी साहब अपने पोते की तारीफ़ में बोले। अच्छा, नाम क्या है इसका? कासिम अली नाम है इसका। हम्म, तो मौलवी साहब हम चाहते हैं कि आपका पोता कासिम अली हमारी पोती ज़रनिगा को रोज़ाना दो घंटे ट्यूशन पढ़ा दिया करे। वो पढ़ाई में ज़रा कमज़ोर है, इसे किसी पढ़े लिखे और समझदार बंदे की मदद की ज़रूरत है, लेकिन हमें इस मामले में किसी पर भी भरोसा नहीं हो रहा। लेकिन आपकी और आपके घराने की इज़्ज़त और शराफत देखते हुए हमें यकीन और भरोसा है कि वो ये काम बेहतर तौर पर करेगा और शिकायत का मौका नहीं देगा। मलिक खुर्शीद अहमद ने बैठे बैठे मलिक नवाज़ अहमद का मसला हल कर दिया। वो हैरान परेशान से देखते रह गए और हैरान तो मौलवी साहब भी हो रहे थे, लेकिन ज़्यादा हैरान होने का वक्त नहीं था। क्या ख्याल है मौलवी साहब? क्यों नहीं मलिक साहब, मैं इसे कह दूँगा, वो पढ़ा दिया करेगा आकर। इन्होंने फ़ौरन हामी भर ली। हम पढ़ाने का मुआवजा देंगे इसे, मुफ्त, इसका टाइम ज़ाया नहीं होगा। मलिक नवाज़ अहमद ने फ़ौरन इसके मुआवजे का ऐलान किया। नहीं मलिक साहब, मुआवजे की कोई ज़रूरत नहीं, आपका दिया ही खा रहे हैं, आपके बड़े एहसान हैं हम पर। मुझे तो इस बात की खुशी हो रही है कि मेरा पोता आपके किसी काम आ सकेगा। मौलवी साहब को वाकई खुशी हो रही थी कि मलिक साहब ने इनके पोते को इस काबिल समझा कि अपनी इज़्ज़त के मामले में भी, भी इस पर भरोसा किया। वो तो ठीक है, लेकिन जो इसका हक है वो इसे ज़रूर मिलेगा। मलिक नवाज़ अहमद बहुत समझदार और नरम दिल आदमी थे, जबकि मलिक इम्तियाज़ अहमद इनसे यकसर मुख्तलिफ थे, करख्त और दबदबे वाले। वो बस दूसरों से अपना काम निकलवाते थे और पलट कर खबर नहीं लेते थे। मन तो नीयत दा भी वली लग रहा वड्डा भरा। मेहरबानी है आपकी, वो कहते हुए उठ खड़े हुए। कासिम अली से कहिएगा जल्दी कल से आ जाया करे। इन्होंने मौलवी साहब को ताकीद की। ठीक है मलिक साहब, जैसे आपका हुक्म, आ जाएगा कल। वो कहकर इनसे इजाज़त लेते हुए रुखसत हुए थे। इनका रुख हवेली की सिमत था। अब्बा जी और मलिक नवाज़ अहमद मसला हल हो जाने पर मुतमईन और खुश हो रहे थे, जबकि मलिक इम्तियाज़ अहमद खामोश बैठे हुए थे।
कासिम अली, वो फजर की नमाज़ अदा करने के बाद कुरान पाक पढ़कर मस्जिद की दीवार में नस्ब लकड़ी की अलमारी में रख रहा था जब इन्होंने इसे पुकारा। जी दादा साहब। वो अलमारी बंद करके इनके सामने आ खड़ा हुआ। बैठो। इन्होंने अपने सामने बैठने का इशारा किया। कासिम अली खामोशी से इनके सामने बैठ गया। बेटा, मलिक नवाज साहब की बेटी पढ़ाई में थोड़ी कमज़ोर है, मैट्रिक में दूसरी बार फेल हुई है, इसे वो इसे ट्यूशन पढ़ाना चाहते हैं, लेकिन इन्हें किसी पर भरोसा नहीं, इसलिए उन्होंने मुझसे कहा कि तुम इससे रोज़ाना दो घंटे जाकर पढ़ा दिया करो। बेटा, मुझसे इनकार नहीं हुआ, मैंने इन्हें कह दिया कि तुम जाकर पढ़ा दिया करोगे। मौलवी साहब ने कहा तो कासिम अली बिदक गया। किसी लड़की को पढ़ाना, वो भी इसके घर जाकर, ये रोग कासिम अली के बस का नहीं था। इसकी गर्दन खुद ब खुद नफ़ी में हिलने लगी। <clears throat> दादा साहब, आपका पता है मैं यूनिवर्सिटी से कितना वाप, लेट वापस आता हूँ? इसने बहाना ढूंढा। तुम बेशक लेट ही जाकर पढ़ा दिया करना, मगर बेटा इनकार मत करना, मैंने हामी भर लिया, ज़ुबान दी है इन्हें। मौलवी साहब मुतफ़क्किर हो रहे थे क्योंकि इन्हें खुद भी एहसास था कि इसके दिन भर की कितनी टफ रूटीन होती है। सुबह सवेरे शहर जाने के लिए घर से निकलता था और शाम ढले वापस लौटता था। ऐसी थकान के होते हुए किसी के घर जाकर इसे पढ़ाना आसान काम नहीं था। आखिर लेकिन अपने दादा साहब की ज़ुबान का पास भी रखने के लिए कासिम अली को हामी भरना ही पड़ी थी। वो बेतहाशा खुश हो गए थे और कासिम अली का कंधा थपकते हुए से जाने की इजाज़त दी। वो इन्हें खुदा हाफिज़ कहकर मस्जिद से निकला क्योंकि इसे यूनिवर्सिटी जाने के लिए घर से निकलना था, इसलिए इसे घर पहुंचने की जल्दी थी, जहां दादी साहिबा यकीनन इसका नाश्ता तैयार किए इसके इंतज़ार में बैठी हुई थी। वो तेज़ कदमों से चलता हुआ घर की तरफ रवाना हो गया। ਚੰਨ ਸੱਜਣਾ ਵੇ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ ਹੋ, ਢੋਲ ਜਾਨੀਆਂ ਵੇ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ ਹੋ, ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਬਾਵਾਂ ਮੈਥੋਂ ਦੂਰ ਨਾ ਖਲੋ, ਚੰਨ ਸੱਜਣਾ ਵੇ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ ਹੋ। नूरजहाँ की खूबसूरत और खनकदार आवाज़ फुल वॉल्यूम में गूंज रही थी। मुझे वो मीम याद आ गई कि ना अब्बा जी कहते हैं कि आजकल के ज़माने गाने ना बहुत वाहियात ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਗਾਣੇ ਮਾਂ ਸਦਕੇ ਚਲੀ ਜਾਵੇ ਫਿਰ। ਪਹਿਲੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਗਾਣੇ ਸੀ ਨਾ ਉਹ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਬਹੁਤੇ ਕੋਈ ਲੱਗਦੇ। ये गाना इसका पसंदीदा गाना था और जब भी ये गाना सुनती थी वॉल्यूम फुल छोड़ देती थी। इस वक्त भी यही हाल था। कासिम अली के कदम सीढ़ियों पर ही थम गए। वो इसको पढ़ाने के लिए काफ़ी देर से नीचे हवेली के ड्राइंग रूम में बैठा था और वो थी कि ड्राइंग रूम में आ ही नहीं रही थी। मजबूरन कासिम अली ने मुलाजमा के हाथ पैगाम भिजवाया, तब जवाबन ऑर्डर मिला कि वो हवेली की छत पर ही आ जाए। इसका खुद नीचे आने का कोई इरादा नहीं है, इसलिए मरता क्या ना करता कि मस्ताकी से ही आना पड़ा। लेकिन वो इसे रसीले और मस्ती भरे गाने को सुनकर आगे नहीं बढ़ सका। कासिम अली, तुम यहाँ क्यों खड़े हो? ऊपर जाओ ना, निगाह बीबी तुम्हारा इंतज़ार करिए। कल्लो इसे देखकर इसके पीछे आ गई। हम्म, जा रहा हूँ। वो सर झटक कर ऊपर जाने के लिए आमादा हुआ। आ जाओ, मैं भी साथ हूँ, कल्लो कहती हुई बाकी की वो सीढ़ियाँ भी तय कर गई। शाम के साथ ढल रहे थे और हल्की हल्की हवा चेहरे को छूती हुई अपना आप महसूस करवा रही थी। हवेली की बेहद वसी वो अरीज छत बिल्कुल खाली थी। हवेली के पिछले हिस्से वाली दीवार पर बाजू टकाए <coughs> कोई लड़की खड़ी थी। इसके शोल्डर कट बाल हवा से उड़ रहे थे और यही हाल इसके दुपट्टे का था जिसे इसने महज गले में डाल रखा था। कासिम अली की सिमत इसकी पुश्त थी, इसलिए वो इसका चेहरा नहीं देख पाया, लेकिन इसके मजाज का अंदाज़ा लगा चुका था। वो इसके लिए चेहरा देखना ज़रूरी नहीं था। वो अक्सर लोगों के अंदाज़ अतवार देख कर इनके मजाज भांप लेता था। कासिम अली कासिम अली आए निगाह बीबी, कल्लो ने करीब जाकर इतला दी। अपनी मस्ती में गुम ज़रनिगाह ने चौंकते हुए पीछे पलट कर देखा। कासिम अली करीब रखी बेड की टेबल बेद की टेबल और कुर्सियों के पास नज़र झुकाए हुए खड़ा था। यूँ जैसे इसने नज़र उठाकर देखा तो किसी गुनाह का इर्तिकाब हो जाएगा। और ज़रनिगा को पहली नज़र में काफ़ी परहेज़गार और ज़ाहिद किस्म का बंदा लगा, शरीफ और हद दर्जा शरीफ। ओ तो ये है कासिम अली। ज़रनिगा ने इसे सर से पाँव तक तनकीदी और जायज़ा लेती नज़रों से देखा। कासिम अली की नज़र झुकी हुई थी, लेकिन फिर भी वो इसकी नज़रें खुद पर जमी हुई महसूस कर रहा था। इसे बहुत अजीब भी लग रहा था। वो दो लड़कियों के दरमियान मुजरिम बना खड़ा था, हालांकि वो दोनों उम्र में से छोटी थी, एक मालिक थी और एक मुलाजिम, लेकिन औरत ज़ात होने के नाते वो इसे बराबर नज़र आ रही थी। निगाह बीबी, मलिक साहब ने पैगाम भेजा कि कासिम अली आपको पढ़ाने के लिए इसको कोई शिकायत नहीं होनी चाहिए। कल्लो ने पैगाम पहुंचाया। कैसी शिकायत? इसने घूर कर कल्लो को देखा। ये आपको बेहतर पता होगा बीबी जी। कल्लो ने इसे जैसे कुछ बावर करवाया। ज़रनिगा इसकी बात पर बेसाख्ता मुस्कुरा उठी। ठीक है, नहीं होगी शिकायत, लेकिन अगर मुझे कासिम अली से शिकायत हुई तो? वैसे बात करी थी जैसे कासिम अली वहाँ मौजूद ही ना हो। उम्मीद है कि ऐसा नहीं होगा, कल्लो ने सुकून से कहा। तुम ये कैसे कह सकती हो? मैं ये इसलिए कह रही हूँ कि मैंने कासिम अली की दादी साहिबा से कुरान पाक पढ़ा। रोज़ इनके घर पढ़ने के लिए जाती थी, रोज़ सामना होता था, लेकिन कभी शिकायत नहीं हुई। कल्लो के लहजे में कासिम अली के लिए सत्ताईस थी, जिस पर ज़रनिगा को खफकी हुई। अच्छा अच्छा जाओ, मुझे पढ़ने दो मुझे। इसने कल्लो को जाने का इशारा किया और सर हिलाकर पलट गई। बैठिए, इसने लठमार से अंदाज में कहते हुए खुद भी कुर्सी संभाल ली। कासिम अली दाएं तरफ वाली कुर्सी पर बैठ गया और इसकी नज़रें अभी भी झुकी हुई थी। इसे बंद ही रहने दीजिए। कासिम अली टेप रिकॉर्डर की सिमत बढ़ता है, इसका हाथ देखकर बेसाख्ता बोल पड़ा। क्यों क्यों बंद रहने दो? वो घूर के बोली। आप गाना सुनेंगी या मुझे सुनेंगी? कासिम अली ने बेसाख्ता कहते हुए खफकी से इसकी सिमत देखा और ढलती शाम की सुरमई अक्स में वो इसे देखकर ठहर गया था। वो बहुत कम सन थी, लेकिन इसकी उठान बहुत गज़ब की थी। वो अपनी उम्र से बड़ी नज़र आ रही थी। कासिम अली को दोबारा नज़र झुकानी पड़ गई। ओके, आपको सुन लेती हूँ, सुनाएं क्या कहते हैं आप? वो न जाने क्या सोच कर कंधे उचकाते हुए मुतवज्जह हुई। कासिम अली लब भींच के रह गया। बोलिए ना कासिम अली साहब, क्या सुनाना चाहते हैं आप? वो इसे जिच करने पर उतरी, लेकिन कासिम अली भी इतनी जल्दी बर्दाश्त का दामन छोड़ने वाला नहीं था। आपकी किताबें कहाँ हैं? इसने मतलब की बात निकाली। आपके सामने। ज़रनिगा ने टेबल की सिमत इशारा किया। टेप रिकॉर्डर के साथ ही किताबें भी रखी थी। कौन सा सब्जेक्ट मुश्किल है आपके लिए? वो इसकी सारी किताबें अपने सामने कर चुका था। मेरे लिए तो सारी मुश्किल है। इसने सिरे से बात ही ख़त्म कर दी। किस किस की सप्ली आई है? वो काफ़ी तहम्मुल से पूछ रहा था। हीर रांझा, लैला मजनू, सस्सी पन्नू पुन्नू, रोमियो जूलियट, इन सब की सप्ली आई है। तभी तो बेचारे सबके सब फेल हो गए मेरी तरह। इसने बात को मजाक में। देखिए ज़रनिगा बीबी, मैं यहाँ इश्क मोहब्बत का दर्स देने नहीं आया जो हीर रांझा, लैला मजनू, सस्सी पुन्नू की सप्ली का पूछूंगा। मैं आपको पढ़ाने के लिए आया हूँ। आपसे आपके तमाम सब्जेक्ट का पूछ रहा हूँ, किस किस सब्जेक्ट की सप्ली आई है, प्लीज़ टेल मी। इसने ज़रा लहजा बदल कर बात की और ज़रनिगा मुस्कुराने लगी। आप मुझे पढ़ाने के लिए आए हैं तो समझे कि आप पढ़ा चुके मुझे। इसने हाथ झाड़े। क्या मतलब है आपका? वो चौंका था। मतलब मुझे पढ़ना नहीं है। क्यों, आपको क्यों नहीं पढ़ना? इसने बेसाख्ता पूछा। क्योंकि मुझे पढ़ने का कोई शौक नहीं। अगर शौक होता तो मैं स्कूल में पढ़ लेती, ट्यूशन की भला क्या ज़रूरत थी। इसने कंधे उचकाए। लेकिन कुछ काम बगैर शौक के ना चाहते हुए भी करने पड़ते। कासिम अली ने इसे समझाने की कोशिश की। लेकिन क्यों क्यों करने पड़ते हैं?
क्योंकि कुछ काम हमें दूसरों के लिए करने होते हैं। जैसे मुझे देख लें, मैं भी पढ़ना नहीं चाहता था, बल्कि काम करना चाहता था, कोई कारोबार सेट करना चाहता था ताकि अपने पैरों पर खड़ा हो सकता। लेकिन मेरे दादा साहब को मेरी पढ़ाई का शौक़ था, वो चाहते कि मैं बहुत ज़्यादा पढ़ूँ किसी ऊँचे अहदे पर फ़ाइज़ हो सकूँ। सो मुझे इनके इस शौक़ का एहतराम करना पड़ा और मैं इस वक्त अपना मास्टर्स कंप्लीट कर रहा हूँ। इंशाअल्लाह इसके बाद सी एस एस करूँगा और इस आप इनका शौक़ पूरा करूँगा, क्योंकि इनका ये शौक़ सिर्फ मैं ही पूरा कर सकता हूँ, कोई और नहीं। कासिम अली ने इसे काफ़ी तफसील से समझा। लेकिन आप ये सब मुझे क्यों बता रहे हैं? वो इसे तीखे चतून से देख रही थी। मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आपके बाबा के भी शौक़ सिर्फ आप पूरे कर सकती हैं, वो आपको पढ़ाना चाहते हैं, इनका शौक़ है ये। वो सवाल कर रहा था। कासिम अली साहब, किसी का शौक़ पूरा करना इतना आसान नहीं होता, अपने आप को मारना पड़ता है। जी हाँ, सही कह रही हैं आप, किसी का शौक़ पूरा करना और बात मानना आसान नहीं होता, अपना आप मारना पड़ता है, जैसे इस वक्त मैं कर रहा हूँ। इसने आहिस्ते से कहा। क्या मतलब, क्या करें आप? अपने आप को मारो, क्योंकि मैं यहाँ आपको पढ़ाने के लिए नहीं आना चाहता था, लेकिन दादा साहब की बात मान कर आना पड़ा। इसने साफ साफ बता दिया और ज़रनिगा न जाने क्यों पल भर के लिए खामोश होगी। फिर बाद में भी इसने ज़्यादा बात नहीं की, बस बेदिली से किताबें खोलकर बैठ गई। और बददिल तो कासिम अली भी हो चुका था, इसे इन तिलों में तेल नज़र नहीं आ रहा था। ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੀਆਂ ਸ਼ਕਲਾਂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਮੈਨੂੰ ਆਪ ਜ਼ਰਨੀਕਾ ਬੀਬੀ ਦੀ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੀ ਸ਼ਕਲ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਹੀ। ਉੱਤੋਂ ਕੀ ਚੰਨ ਚਾੜਿਆ ਇਹਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਐਡਾ ਸ਼ੌਕਡ ਹੋ ਕੇ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਇਹਨੂੰ। दादा साहब, आपने मुझे बड़ी मुश्किल जगह पर फंसा दिया, कासिम अली साहब से शिकायत कर रहा था वो। कासिम अली मौलवी साहब से शिकायत कर रहा था। क्यों, क्या हुआ? वो ठिठक गए। कासिम अली पाइंती पर बैठा इनके पाँव दबा रहा था। ज़रनिका बीबी का पढ़ाई की तरफ कोई रुझान नहीं, मुझे तीन दिन हो गए सर खपाते हुए, लेकिन इन्होंने अभी तक एक लफ्ज़ भी नहीं पढ़ा। वो उल्टा मुझे कहती कि मत आया करो। अब आप सोचिए कि अगर मैं इन्हें पढ़ाने के लिए नहीं जाता और इनकार कर देता हूँ तो मलिक साहब क्या सोचेंगे? हो सकता है कि इन्हें गुस्सा भी आ जाए। लेकिन आप मुझे बताएं कि मैं क्या करूँ? कासिम अली बेचारा काफ़ी उलझा हुआ था। तुम तसल्ली रखो और हिम्मत मत हारो। ज़रनिका बीबी इकलौती और लाडली बेटी है। माँ की वफ़ात के बाद मलिक नवाज साहब ने बहुत लाड प्यार दिया इन्हें, इसलिए वो इस तरह ज़िद और मनमानी करती रहती है। लेकिन रफ्ता रफ्ता समझ भी जाती है। मैंने जब इन्हें कुरान पाक का सबक पढ़ाने के लिए चाहता था तो वो इसी तरह ज़िद और इनकार करती थी, लेकिन फिर सब बच्चों से पहले कुरान पाक पढ़ गई। इनका रुझान नहीं है तो नहीं है, और अगर रुझान हो गया तो फिर सबसे ज़्यादा होगा। तुम अपनी कोशिश जारी रखो और सब्र से काम लो। इसे हर तरह से तसल्ली दे रहे थे। लेकिन दादा साहब, इस वक्त वो छोटी थी और किसी तरफ रुझान नहीं था, लेकिन अब वो बड़ी हो चुकी हैं, सौ तरफ रुझान है इनका। गाने सुनना, टीवी देखना, रसाले पढ़ना, फैशन के मुताबिक लिबास पहनना और ख्याली दुनिया बसाना, और इन चीज़ों के होते हुए मेरा नहीं ख्याल कि पढ़ाई की तरफ तवज्जो देंगी। कासिम अली के जहन में अभी तक उस रोज़ वाला गाना चन्न सजना वे नेड़े नेड़े हो घूम घूम रहा था। संभल जाएंगी बेटा, संभल जाएंगी, तुम ज़रा परेशान ना हो और अब तुम भी आराम करो, सुबह जल्दी उठना होता है। इन्होंने अपने पाँव एक तरफ को कर लिए। वो दादा साहब खुदा हाफिज़ कहकर अपने कमरे में आ गए। ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੀ ਤੇ ਸੰਭਲਣ ਵਾਲੀ ਸ਼ਕਲਾਂ ਹੋਰ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜ਼ਰਨਿਗਾ ਬੀਬੀ ਕਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। कोकब, अरे कोकब, कहाँ मर गई हो? वो हवेली की ड्राइंग रूम में बैठा ज़रनिगा का इंतज़ार कर रहा था जब अचानक कोई आवाज़ देते हुए अंदर दाखिल हुआ। कासिम अली फ़ौरन अपनी जगह से खड़ा हो गया। अस्सलाम वालेकुम। इसने सलाम में पहल की अपनी आदत के मुताबिक नज़र झुका ली। वालेकुम अस्सलाम, आप कौन है? कंदील इम्तियाज़ से देखकर थम सी गई। मैं कासिम अली, मौलवी इमामदीन का पोता, ज़रनिगा बीबी को पढ़ाने के लिए आया। इसने झुके हुए सर के साथ अपना तारुफ करवाया। इस गाँव का बच्चा बच्चा मौलवी इमामदीन को जानता था, इसलिए अपनी पहचान के लिए कासिम अली को इनका हवाला देना पड़ता था। खुद कासिम अली इस गाँव में बहुत कम रहा था, इसलिए ज़्यादातर लोग इसे नहीं पहचानते थे। मौलवी इमामदीन का पोता?
जरनिका को पढ़ाने के लिए ये कैसे हो सकता भला? कंदील ने हैरत से बड़बड़ा कर कहा। मलक साहब ने खुद पढ़ाने के लिए कहा था कहा था। कासिम अली ने इसकी हैरानी दूर करना चाहिए। अच्छा, कब से पढ़ा रहे हैं आप? वो पूरी पूरी तफ्तीश करी थी। आज आठवां दिन है। हम्म, तो इन आठ दिनों में इतना कुछ हो गया, वो भी हमारी गैर मौजूदगी में। कंदील को और ज़्यादा हैरत हुई। दोनों बहनें कंदील और कोका पिछले दस बारह दिन से अपने ननियाली गाँव अपने मामू के घर गई हुई थी। इनके मामूजाद कज़न के यहाँ बेटा पैदा हुआ था, इसलिए आजकल वहाँ काफ़ी रौनक और जश्न का समा था। सब कज़न्स ने इन्हें भी रोक लिया। इन लोगों ने जरनिका को भी साथ चलने का कहा, लेकिन इसे अपने घर पे और अपनी मौज मस्ती में रहने की आदत थी, इसलिए इन्होंने भी ज़्यादा इसरार नहीं किया। मगर पीछे क्या हुआ था या क्या हो रहा था, वो दोनों बेखबर थी। वो कल शाम की ही वापस आई थी। आप फिर आगे कासिम अली साहब, जरनिका ने ड्राइंग रूम में दाखिल होते गुस्से और खफकी का इजहार किया। यहाँ आना और आपको पढ़ाना मेरी ड्यूटी है, मेरी जिम्मेदारी है जरनिका बीबी, और मैं अपनी जिम्मेदारी से हट नहीं सकता। इसका अंदाज़ और लहजा हमेशा की तरह पुरसकून था। लेकिन मैं आपसे कह चुकी हूँ कि आपको ये जिम्मेदारी निभाने का भी कोई फ़ायदा नहीं होगा, सब कुछ ज़ीरो का ज़ीरो रहेगा। जरनिका कासिम अली पर अच्छा खासा रोब जमा रही थी। कंदील को बड़ी हैरत हुई और जरनिका के कल पर मातम करने को दिल चाहा। वो शख्स जो दिल में सजाने के काबिल था, वो उसे अपने घर से निकाल रही थी। और वो था कि शराफत से सर झुकाए खड़ा सब सुन रहा था। कंदील फिदा ना होती तो और क्या करती। इस शख्स में अदाई ऐसी थी कि कंदील अपने आप को घायल होने से नहीं रोक सकी। जरनिका, ये क्या बदतमीज़ी है, क्या कह रही हो तुम? मलक नवाज़ अहमद की आवाज़ पर जहाँ कासिम अली और कंदील चौंक गए थे, वहीं जरनिका भी सटपटा गई। बाबा वो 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 ये कासिम अली जरनिका से इधर बाबा पापा क्या, मेरे पापा भी आ गए थी। कासिम अली तुम्हारा उस्ताद है, तुम्हारा मुलाजिम नहीं है जिस पर तुम इस तरह चीख रही हो, चीख चिल्ला कर गुस्सा कर रही हो। बजाय इसके कि तुम इनका एहतराम करो, उल्टा इसे बदतमीज़ी कर रही हो। ये कौन सा तरीका बात करने का? मैंने इससे कहा था कि तुम्हें पढ़ाने के लिए आया, और जब तक मैं इसे मना नहीं करूँगा वो यहाँ आता रहेगा। मलक नवाज़ अहमद को कभी गुस्सा नहीं आता, लेकिन बेटी की बदतमीज़ी देखकर वो ज़ब्त नहीं कर सके। जरनिका खामोश हो गई। कासिम अली बैठो तुम, और तुम जाओ अपनी किताबें लेकर आओ, इन्होंने तहकम में इस लहजे में कहा और जरनिका फ़ौरन जाकर के अपनी किताबें ले आई। कंदील और नवाज़ अहमद मलिक नवाज़ अहमद वहाँ से जा चुके थे। जरनिका सर झुकाए बैठी थी। कासिम अली की गैर इरादी सी नज़र इसकी सिमत उठ के वो रो रही थी और इसके आंसू इसकी गोद में रखी किताब पर गिरे थे। इसका अंदाज़ बहुत मासूम और बचकाना सा था। कासिम अली के होंठों को एक खफीफ सी मुस्कुराहट छू गई। इसे पता था कि अब अगर इसने कुछ कहा तो वो यकीनन फट पड़ेगी, इसलिए वो इसके चुप होने का इंतज़ार करने लगा। वो कासिम अली की खामोशी भांप चुकी थी जब भी अपने आंसू हाथ की पुश्त रगड़ कर पहुँचते हुए सीधी हो बैठी और अपनी गोद से किताब उठाकर कासिम अली की गोद में पटक दी। ले पढ़ाए मुझे, आप ही मुझे पढ़ाने का मेडल ले लें। वो गुस्से से दांत पीस कर बोली। इसका चेहरा गुस्से से और रोने की वजह से सुर्ख हो रहा था। कासिम अली ने अपना चेहरा झुका लिया ताकि वो इसके चेहरे का मुतबस्सम सा तासुर न देख सके, क्योंकि अगर वो देख लेती तो यकीनन और भी तप उठती। पढ़ाए ना, आप चुप क्यों बैठे? वो चिढ़कर बोली। कासिम अली को बिलाखिर मुतवज्जह होना ही पड़ा। आज वो अच्छी बीबी बनी बैठी थी। कासिम अली ने इसे दो घंटे सुकून से पढ़ाया। इन दो घंटों में कंदील ने बीस चक्कर तो ज़रूर लगाए थे, जिनको जरनिगा ने तो नहीं, अलबत्ता कासिम अली ने काफ़ी गहराई से नोट किया और इसे ख़तरे की घंटी सुनाई दी। इसकी पेशानी पर शिकने पड़ गई थी। कासिम अली बहुत खूबसूरत है कोकब, कंदील ने बिस्तर पर लेटे हुए जैसे आ भर के कहा। तुमने मुझे क्यों नहीं दिखाया? कोकब पहन पर खफा हुई।
दिखाती तो तब जो मैं तुम्हें कुछ होश होता। तुम तो गधे घोड़े बेच कर सो रही थी, जैसे कभी रात होनी नहीं है। कंदील को गुस्सा आया था। बस इतने दिनों बाद अपना बिस्तर, अपना बेड नजर आया तो नींद भी आ गई। कुछ थकी हुई भी थी, इसलिए होश नहीं रहा। कोकब ने कंधे उचकाए। तुम भी इसे देख लेती ना तो सारी नींदें उड़ जाती तुम्हारी। अच्छा ऐसी भी क्या चीज़ है वो? कोकब ने तजस्सुस से पूछा। यार तुम देखोगी तब पता चलेगा, बहुत अच्छा लग रहा था। गर्दन झुकी हुई थी, नज़रें नीची थी, लहजा गंभीर था, आवाज़ धीमी थी। ब्राउन रंग का शलवार सूट पहन रखा था, गहरी गंदमी रंगत पर हल्की हल्की शेव थी और खूबसूरत तीखे गुलाबी अनाबी होंठ भींचे हुए थे। चुपचाप खामोशी से निगाह की डांट सुन रहा था और मेरे तो दिल में उतर रहा था। कंदील ने अपने दिल पर हाथ रखते हुए फिर आप भरी। निगाह की डांट सुन रहा था, मगर क्यों? कोकब को हैरत हुई। यार वो मुसीबत हमेशा हमारे लिए मुसीबत ही बनी रहेगी। कासिम वो कासिम अली का आना पसंद नहीं करती, इसे निकालना चाहती है, मना करती है इसे। कंदील कहते हुए एकदम उठ बैठी थी। हर काम में इसी मोहतरमा की पसंद तो नहीं चलेगी ना, कासिम अली तुम्हें पसंद तो वो यहाँ आता ही रहेगा। कोकब ने जैसे वादा किया। वो कैसे? वो तो पढ़ने का नाम ही नहीं लेती। कंदील ने नासमझी से कहा। लेगी, ज़रूर नाम लेगी। इसका ध्यान पढ़ाई से हटाने वाली अगर मैं हूँ तो इसका ध्यान पढ़ाई की तरफ लगाने वाली भी मैं ही होंगी। कोकब ने जैसे फ़ख्रिया कॉलर खड़े किए। क्या मतलब? कंदील को कंदील कोकब से बड़ी थी, लेकिन अक्सर बातें ऐसी कर जाती थी कि इसके छोटे होने का गुमान होता और कोकब को बड़ी लगती। मतलब कि अम्मा और बाबा नहीं चाहते कि थे कि निगाह पढ़े लिखे और इसका रुझान तलीम की तरफ हो, इसलिए मैंने इसका रुझान पढ़ाई से हटाकर इधर उधर की दिलचस्पी में लगा दिया ताकि बाकी जाहिल और गंवार औरतों की तरह डंडे मारती फिरे। कोई काम करना भी हो तो हम सबसे पूछ कर करें, ये ना हो कि खुद ही पढ़ लिख कर समझदार हो चाहे हमारे मुकाबले आ खड़ी हो। इतनी जायदाद में आधा हिस्सा हिस्सा अकेली का और आधा हम सब का। अब तुम सोचो कि मोहतरमा के कितने ठाठ हैं, आकर जितना वो अकेली लेगी इतना हम सबको मिलेगा। वो अकेली है और हम ज़्यादा, लेकिन हिस्सा बराबर का। ये कहाँ का इंसाफ हो भला? ऊपर से हवेली भी इसी मोहतरमा की के हिस्से में और हमारे लिए वो पुरानी हवेली। वाह क्या बंटवारा किया दादा जाने। कोकब गुस्से से सुलग गई। ओ अच्छा तो ये बात है। कंदील के जहन में ये जहरीली सोच अब समाई थी, वरना वो इस सारे किस्से से कदरे अनजान घूम रही थी। हाँ यही बात है, तुम भी ध्यान रखना निगाह बीबी चालाक ना होने पाए, बस हम पर इन्हिसार करती रहे। वैसे इसकी एक आदत बहुत अच्छी है, हमारा कहा फ़ौरन मान जाती, इनकार नहीं करती। कोकब कहते कहते इस्तिज़ाइया से अंदाज में मुस्कुराई। कंदील भी बेसाख्ता मुस्कुरा उठी। अब कोकब के साथ इसके साथ थी, इसे भला क्या परेशानी थी, वो कासिम अली से खुलकर इजहार कर सकती थी। ज़रनिगा का स्कूल गांव से ज़रा हट के और काफ़ी फासले पर था, इसलिए रोज़ाना इसे गाड़ी पिक एंड ड्रॉप करते आती थी। आज भी इसे गाड़ी पिक एंड ड्रॉप करने पिक करने आई थी, लेकिन चंद कदम बढ़ाकर गाड़ी का इंजन बंद हो गया। ड्राइवर ने गाड़ी से उतरकर चेक किया तो परेशान हो गया, क्योंकि इंजन बगैर मैकेनिक के ठीक होने वाला नहीं था और गाड़ी में ज़रनिगा बैठी हुई थी, जिसे हवेली छोड़ना भी ज़्यादा ज़रूरी था। क्या बात है बशीर, क्या मसला है? वो गाड़ी में बैठे बैठे उकता गई। बीबी जी गाड़ी का इंजन ख़राब हो गया, मैकेनिक को बुलाना पड़ेगा। बशीर इसके लिए परेशान हो रहा था। तो अब क्या होगा, मैं हवेली कैसे जाऊँगी? यही तो मैं सोच रहा हूँ बीबी जी, इसने फ़िक्रमंदी से कहा। जल्दी सोचो, मुझे भूख लग रही है, मुझे घर जाकर खाना भी खाना। वो बेचैनी और उजलत से बोली। रिक्शे पे चली जाएंगी? क्या रिक्शे पे जाऊंगी? नो नेवर, इसने सख्ती से इनकार कर दिया। अच्छा ठहरे, मैं फिर कोई और बंदोबस्त करता हूँ। बशीर बेचारा इधर उधर देखने लगा कि शायद इसे कोई सवारी मिल जाए, लेकिन इसे कोई सवारी तो नहीं, अलबत्ता कासिम अली ज़रूर मिल गया।
वो भी कहीं से पैदल चलता हुआ आया था, इसके हाथ में भी किताबें थी। कासिम अली, बशीर की आवाज़ पर अपने ध्यान में चलते कासिम अली ने चौंक कर देखा। जी क्या बात है? वो इसके पास आकर ठहर गया। घर की तरफ जा रहे हो? जी हाँ, खैरियत। एक काम करोगे? हम्म, कहिए। वो दरअसल निकाह बीबी को स्कूल से लेकर आ रहा हूँ कि रास्ते में गाड़ी ख़राब हो गई, अब गाड़ी ठीक होने में तो न जाने कितना वक्त लगे, तुम ऐसा करो निकाह बीबी को हवेली छोड़ दो। बशीर की बात पर कासिम अली ठिठक गया था। क्या पैदल? हाँ वो पैदल चली जाएंगी, लेकिन रिक्शे पर नहीं जा रही और आस पास तो कोई गाड़ी भी नहीं है, बशीर ने वजह बताई। लेकिन बशीर मेरे साथ वो कैसे चली जाएंगी यार, तुम तो इनके उस्ताद हो, काफ़ी आना जाना और वाकफियत है तुम्हारी, इसलिए तो तुम्हारे साथ भेज रहा हूँ। मलक साहब को पता चला तो वो भी कोई इतराज़ नहीं करेंगे, तुम पर तो इन्हें वैसे भी बहुत भरोसा है। बशीर इसे तसल्ली देने का कह रहा था और कासिम अली जज्बत सा होकर रह गया, ना इनकार कर सकता था ना इनकार इकरार। तो फिर बुलाओ निगाह बीबी को, वो कासिम अली से पूछ रहा था। हम्म, कासिम अली ने हूँ के सिवा कुछ ना कह सका और बशीर ने आगे बढ़कर गाड़ी का दरवाज़ा खोल दिया। वो भी इनकी सारी बात सुन चुकी थी। अस्सलाम वालेकुम, कासिम अली ने ही सलाम करने की ज़हमत की, वो तो ऐसे आदाब से बेबहरा थी। वालेकुम अस्सलाम, इसने आहिस्ते से कहा, अपना बैग कंधे से लटका कर इसके आगे आगे चल पड़ी। जाओ कासिम अली, खड़े क्यों? बशीर ने इसे टोका दिया। कासिम अली ने बेदिली से कदम बढ़ा दिया। इसका आज कोई टेस्ट था, इसलिए वो यूनिवर्सिटी से ज़रा जल्दी फारिग हो गया था। लेकिन गांव के हदूद में आकर बस से उतरा तो कोई टांगा रिक्शा वगैरह नहीं मिला, इसलिए पैदल ही चल पड़ा। लेकिन यहाँ रास्ते में आकर एक और मुसीबत गले पड़ गई थी, इसलिए इसे अब घर के बजाय हवेली की तरफ जाना था। आप कहाँ से आ रहे हैं इस वक्त? ज़रनिका ठहर गई। यूनिवर्सिटी से, इसने नपातोला सा जवाब दिया। इतनी जल्दी? वो उसे सरतापा देखते हुए बोली। वो काफ़ी थका हुआ लग रहा था, इसकी जूतों पर जमी धूल बता रही थी कि काफ़ी दूर से चल के आ रहा है। पेपर था, इसके जवाब मुख्तसर से थे। अच्छा, पेपर भी इतनी जल्दी ख़त्म हो गया? वो जानबूझ के सवालात का सिलसिला बढ़ा रही थी क्योंकि इसे पता था कि कासिम अली का मूड ठीक नहीं है। बताइए ना कासिम अली, पेपर इतनी जल्दी ख़त्म हो गया? वो बस जिच करने के लिए इसरार करने लगी। पेपर नौ बजे शुरू हुआ और बारह बजे ख़त्म हो गया। मैं बारह बजे वहाँ से वापसी के लिए निकला और दो बजे यहाँ पहुँचा। अब आधा घंटा हो चुका मुझे पैदल चलते हुए, इसलिए आप टाइम देख लें, पूरे अढ़ाई बजे का वक्त हो रहा है, एक मिनट भी आगे पीछे नहीं। कासिम अली ने खफकी से कहते हुए अपनी मजबूत कड़ी कलाई पर बंधी ब्लैक लेदर के पटे वाली रिस्ट वॉच इसके सामने की और ज़रनिका बेसाख्ता मुस्कुरा उठी और कासिम अली इसके मुस्कुराने पर हैरान हुआ। मैं इतने दिनों से सोची थी कि मैं इतना कुछ कहती हूँ मगर आपको गुस्सा क्यों नहीं आता? आप हमेशा ठंडे ठंडे कूल कूल रहते हैं, लेकिन आज मुझे यकीन हो गया कि आपको गुस्सा आता तो है मगर आप ज़ब्त कर जाते हैं। ज़रनिका अपनी हरकत पर खुद ही लुत्फ़अंदोज़ हो रही थी। कासिम अली इसकी शरारत पर खिज्जल सा हो गया। इसने गुलाबी दुपट्टे और सफ़ेद यूनिफॉर्म में मलबूस इस कमसन सी और शरारती लड़की को नरमी से देखा और गर्दन झुका ली। वो पूरे रास्ते यूं ही ऊटपटांग सी हरकतें करती हुई आई थी, इतना तवील रास्ता कटने का पता ही न चला। इसके कदम तब रुके जब वो हवेली के सामने पहुंचे थे। क्या आज फिर आएंगे? वो गेट से अंदर दाखिल होने से पहले पूछ रही थी। मजबूरी है, इसने बेचारगी से कहा। आपकी मजबूरी मेरे गले का तोक बन गई है, वो बुरा सा मुंह बनाकर बोली। अपने बाबा से कहें वही तोक आपके गले से उतार दें। कासिम अली ने मशवरा दिया। ये तोक मैं खुद ही उतारूंगी। वो कैसे? कासिम अली ठिठका। ये अभी सोचना है, कुछ अच्छा सोचिएगा, कासिम अली ने दरख्वास्त की थी। आप मेरे उस्ताद ना होते तो बहुत अच्छे होते, वो नाक चढ़ा के कह रही थी।
क्या मतलब है आपका? मतलब ये कि आप जिस रूप में मेरे सामने हैं मुझे एक आंख नहीं भाता। आप मेरे टीचर बन के मेरे सामने हैं इसलिए कतई अच्छे नहीं लगते। अलबत्ता आप सिर्फ कासिम अली बन के आते तो मेरी आपसे काफ़ी बन सकती थी। इतने बुरे भी नहीं हैं, अच्छे इंसान हैं आप। ज़रनिगा इसकी तारीफ़ करने के बाद गेट के अंदर गायब हो चुकी थी और कासिम अली हैरत ज़रा सा बस देखता रह गया। जे तेरा टीचर बन के ना आंदा तो फिर तेरे कोल आंदा ही क्यों बीबी? कासिम अली, कासिम अली उठो बेटा, शाम होने वाली है और कितनी देर सोओगे? असर की नमाज भी कज़ा होगी तुम्हारी। दादी साहबा ने कमरे में आकर इसका कंधा हिलाया और वो नमाज कज़ा होने का सुनकर एकदम हड़बड़ा के उठा बैठा। आप मुझे अब जगा रही हैं दादी साहबा जब नमाज कज़ा होगी। कासिम अली नाराज़गी से कहता बिस्तर से उठ के उठ खड़ा हुआ। <clears throat> पहले भी तुम्हें आवाज़ दी थी लेकिन तुमने सुनी नहीं, इसलिए अब सब बच्चियों को छुट्टी देकर तुम्हारी तरफ ही आई हूँ। वो कासिम अली का बिस्तर दुरुस्त करने लगी। अब फ़ौरन नींद से उठकर नहाने के लिए मत घुस जाना, बीमार पड़ जाओगे। इन्होंने इसे तौलिया उठाते लेकर मना किया। और जब तक नहाऊंगा नहीं तबीयत फ्रेश नहीं होगी, इसने इन्हें वजह बताई। लेकिन बेटा, इन्होंने कुछ कहना चाहा। दादी साहबा मुझे वज़ू करना है, कज़ा नमाज़ पढ़नी है और अभी कुछ असाइनमेंट भी बनानी है, इसलिए मेरा फ्रेश होना ज़रूरी है। आप परेशान ना हो, ज़रा से सी बात पर बीमार होने वाला नहीं हूँ। इसने इसके कंधे इनके कंधे को दबा के कहा, वो इसे मज़ीद मना नहीं कर सकी। कासिम अली मुस्कुरा के गुसल खाने की सिमत बढ़ गया। तकरीबन दस मिनट बाद नहाकर तौलिए से बाल रगड़ता हुआ बाहर निकला तो इतने मौलवी साहब भी घर आ चुके थे। अस्सलाम वालेकुम दादा साहब, इसने तौलिए वाला हाथ रोकते हुए कहा। वालेकुम अस्सलाम, इस वक्त क्यों नहाए हो? आजकल तो मौसम वैसे भी इतना ठंडा हो रहा है। वो सहन में बिछी चारपाई पर बैठ के सो गया था, इसलिए टाइम गुजरने का पता ही नहीं चला, अभी जागा हूँ। इसने दोबारा बाल रगड़ने शुरू कर दिया। अच्छा तो क्या तुम ज़रनिगा बीबी को पढ़ाने के लिए भी नहीं गए? मौलवी साहब का पहला ख्याल इसी तरफ गया। कासिम अली का हाथ एक बार फिर हो गया। जी नहीं जा सका। जा नहीं सके से क्या मतलब है तुम्हारा? ज़्यादा वक्त नहीं गुजरा, अभी भी जा सकते हो। कमीज़ पहनो, बाल ठीक करो, जाओ, अपनी जिम्मेदारी में कोताही मत करो, कोताही करोगे तो शर्मिंदगी उठाओगे। मौलवी साहब ने इसे सरजनिश की। कासिम अली चुप का चुप रह गया। वो तौलिया कंधों पर डाले इनकी चारपाई के करीब रखे मूड़े पर बैठ गया। क्या बात है, इस तरह क्यों बैठ गए हो? इसके बैठने पर इन्हें खफकी हुई थी। दादा साहब मेरा हवेली जाना ठीक नहीं है, इसने बिलाखिर कह देना ही मुनासिब समझा। मौलवी साहब एकदम चौंक उठे। हवेली जाना ठीक नहीं, क्या कहना चाहते हो तुम? इनके लहजे में परेशानी खुल गई। दादा साहब हवेली में ज़रनिगा के बीबी के अलावा भी जवान बेटियां और मैं एक नामहरम हूँ इनके लिए। मेरा वहाँ आना जाना ठीक नहीं है, मैं नहीं चाहता कि हवेली में कोई अफसाना बने। कासिम अली ने कुछ वाज़ेह कुछ ढके छुपे अल्फाज में इन्हें सब कुछ बता दिया। मौलवी साहब हैरत से गुंग रह हुए रह गए। ये क्या कह रहे हो कासिम अली? मैं कुछ गलत नहीं कह रहा दादा साहब। औरत ज़ात नादान और कम अक्ल होती है, जब अपने मन मर्जी का सोचती तो हर ऊंच नीच और ज़ात पात का फ़र्क भूल जाती है, लेकिन दुनिया ये फ़र्क भूलने नहीं देती, दुनिया का चौके लगाना शुरू कर देती है। इससे पहले कि दुनिया अपनी ज़ुबान का इस्तेमाल करे, मैं खुद ही समझ जाना चाहिए। कासिम अली ने मौलवी साहब को परेशानी और तफक्करात में धकेल दिया। क्या किसी ने कुछ कहा है तुमसे? कहना ज़रूरी नहीं होता दादा साहब। तो फिर तुम ये सब क्यों और किस बुनियाद पर कह रहे हो? मौलवी साहब ने इस बात को गलत साबित करना चाहा। मैंने ये सब महसूस किया और मेरे महसूसात कभी गलत साबित नहीं हुए। इसके लहजे और अंदाज में यकीन था। लेकिन बेटा ये सब गलत फहमी भी तो हो सकती है ना? हो सकती है, ज़रूर हो सकती है, लेकिन मेरी वहाँ मौजूदगी के दौरान बार बार एक ही इंसान का वहाँ चक्कर लगाना और बार बार बहाने से ज़रनिगा बीबी को वहाँ से उठाकर बाहर भेज देना, मुझसे गैर ज़रूरी बिला वजह बातें करने की कोशिश करना, मेरे लिए चाय वगैरह और दीगर लवाजमात भेजते रहना भी गलत फहमी है क्या?
दादा साहब, मैं आपको बता नहीं सकता कि इनके देखने का अंदाज़ ही कैसा होता है। इनकी नज़रें बहुत बेबाक होती हैं, शर्म और लिहाज से आ रही, बेखौफ और न डर, जैसे किसी की कोई परवाह ना हो। ऐसे में कुछ हो गया तो क्या करेंगे हम? देखने सुनने वाले हमें गलत कहेंगे, इन्हें नहीं। सारा इल्ज़ाम मर्द पर ही आता है कि सब कुछ मर्द ही करते हैं, चाहे मर्द हर तरफ से बेगुनाह और बेकसूरी क्यों ना हो। कासिम अली एक हकीकत बयान कर रहा था, मौलवी साहब जवाबन कुछ न कैसे कैसा एक बात की। किसकी बात कर रहे हो? इनकी आवाज़ बहुत धीमी थी। कंदील बीबी की। इसने भी आहिस्ती से जवाब दिया। लेकिन बेटा मैं चाहता हूँ कि जैसे तैसे से एक बार तुम ज़रनिगा बीबी को मैट्रिक पास करवा दो, फिर बात की बाद में देखी जाएगी और इस तरह मलिक नवाज साहब भी खुश हो जाएंगे। अब अगर तुम ये काम अधूरा छोड़ोगे तो इन्हें क्या वजह बताओगे? और तुम्हें पता है कि साफ वजह तो हम बता भी नहीं सकते। इस तरह तो इन्हें काम अधूरा और इनकी नाराज़गी भी, और ऊपर से जो इतना अरसा तुम वहाँ जाते रहो इसका भी कोई फ़ायदा नहीं रहेगा। वो नेकी भी समझो कि ज़ाया होगी। इसलिए तुमसे कह रहा हूँ कि अपनी नेकी खुद पर ज़ाया ना करो, थोड़ा सब्र करो कि क्या होता है। अल्लाह से बेहतरी और भलाई की उम्मीद रखनी चाहिए, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। इन्होंने इसका कंधा थपका। कासिम अली खामोशी से उठकर अपने कमरे में आ गए। इसने तौलिया खूंटी पर लटकाया, कमीज़ पहनी, अपने बाल संवारे और काले रंग के स्लीपर पहनकर हवेली जाने के लिए घर से निकला है। अलबत्ता जाते जाते रास्ते में मस्जिद में कज़ा नमाज अदा करना नहीं भूला था। ਵੈਸੇ ਜੇ ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਤੇ ਫਿਰ ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਨਾ ਬਸ ਦਿਮਾਗੋਂ ਵਿਹਲਾ ਹੋਇਆ ਪਿਆ, ਸਠਿਆ ਗਿਆ, ਹਾਲੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਉਹਦੀ ਪਈ ਹੋਈ ਆ। अम्मी आप लोग वापस कब तक आएंगे? कंदील सीढ़ियाँ उतरती हुई फ़ाखरा बेगम के पास आ गई। वो कहीं जाने के लिए तैयार थी। देखो बेटा, आज मेहंदी की रस्म है, कल शादी और परसों शाम को वलीमे की रस्म होगी, इसके बाद ही वापसी का कुछ बनेगा। इन्होंने कंदील का रुखसार थपकते हुए कहा। तो आप लोग निगाह को क्यों साथ लेकर जा रहे हैं? तो इसे तो छोड़ जाए। कंदील ने गुस्से से चिढ़ कर कहा। इसे हम नहीं, इसका बाप साथ लेकर जा रहा है। बाप और दादा की चहीती खुद जाने की ज़िद कर रही थी और ज़ाहिर है वो तो इसे मना नहीं करेंगे, वो जो कहेंगी वह कहेंगे वही करेंगे। फ़ाखरा बेगम दांत पीस कर बोली। इन्हें ज़रनिगा इतनी नापसंद थी जितनी इनकी बेटियों को थी। यानी वो भी तीन दिन बाद ही आएगी। कंदील को दरअसल ये गम खाया जा रहा था कि अगर वो घर पर नहीं होगी तो कासिम अली भी नहीं आएगा। ज़ाहिर है वो भी हमारे साथ ही आएगी, फ़ाखरा बेगम ने काफ़ी नखूद से कहा। वो लोग किसी करीबी रिश्तेदार की शादी में मदऊ थे। मलिक इम्तियाज़ अहमद, फ़ाखरा बेगम, मलिक नवाज़ अहमद तीनों जा रहे थे और ज़रनिगा के दिल में न जाने क्या समय कि वो भी जाने के लिए तैयार होगी। शायद इसलिए भी ये शादी शहर में हो रही थी और इस सबको शिरकत के लिए शहर ही जाना था। बेगम साहिबा, मलिक साहब बुला रहे हैं, गाड़ी में बैठे। कल्लो ने आकर इतला पहुँचाई। अच्छा बेटा मैं चलती हूँ, बड़े मलिक साहब घर पर ही हैं, तुम लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं, ये दो तीन दिन गुजरते हुए पता भी नहीं चलेगा। खुदा हाफिज़। वो कंदील को तसल्ली देकर इनका गाल इसका गाल थपकते हुए चली गई। ओके कंदील आपी, मैं भी जा रही हूँ। ज़रनिगा नक्सक से तैयार चहकती हुई सीढ़ियाँ उतर कर नीचे। इसे देखकर कंदील का दिल जल के रह गया। और हाँ कंदील आपी, कासिम अली आए तो इन्हें कह दीजिएगा कि मैं पूरा एक हफ्ता शहर रह कर आऊँगी, इसलिए वो फ़िलहाल ना आए। ज़रनिगा ने जाते जाते इसे ताकीद की। एक हफ्ता? कंदील को ताज्जुब हुआ। अरे आप ही आना तो मुझे तीन दिन बाद ही, बस इसके सामने हफ्ते का बहाना करना अच्छा है ना, चंद दिन जान छूटी रहेगी। ज़रनिगा ने शरारत से कहा और कंदील मजीद जल उठी। ओके बाय। वो हाथ हिलाती हुई पलट कर चली गई। शाम गहरी हो रही थी जब वो घर से निकले थे। कंदील और कोकब घर पर अकेली थी। कंदील को ज़रनिगा पर रह रह करता हुआ आ रहा था। अलबत्ता कोकब इसे समझा बुझा कर तसल्लियाँ दे रही थी। तुम तुम नहीं समझोगी कोकब, वो वो कासिम अली मेरे सीने की आग बन चुका है, मैं पागल हो चुकी हूँ उसकी तलब में। कंदील पूरी शिद्दत से इजहार कर रही थी। कोकब इसे देखती रह गई, आखिर वो क्या हाल सोचती अपनी इस कदर जुनूनी और जज्बाती बहन के लिए। कंदील बीबी, वो कासिम अली आया। इनकी मुलाजमा सुखन ने आखिर इतला दी कंदील की आंखें चमक उठी और चेहरे पर अजीब सी खुशी बिखर गई। दादा जान कहाँ है? कोकब ने मुलाजमा से पूछा। डेरे पे हैं, कह रहे थे कि ज़रा देर से आएंगे, इनके कुछ जानने वाले आए हुए हैं। सुखन के तो फरिश्तों को भी नहीं पता था वो किस नीयत से पूछ रही है। अच्छा ठीक है, जाओ तुम, और हाँ कासिम अली को भेज दो। कोकब ने ज़रा लापरवाही जाहिर करते हुए कहा। सुखन सर हिलाकर चली गई। क्या इरादा है? कोकब ने इसे सवालिया नज़रों से देखा। आज मैं सब कुछ कह दूंगी, सब इजहार कर दूंगी, इससे कह दूंगी कि मुझे अपना बना ले। कंदील के अंदाज में बेकरार थी। ठीक है, फिर इस कमरे में चली जाओ, मैं इसे वहाँ भेज देती हूँ, यहाँ तो कोई भी मुलाजिम आ सकता है। कोकब ने सीढ़ियों के करीब के कमरे की तरफ इशारा किया। कंदील कोकब के साथ देने पर और भी शेर हो गई। Thank you, thank you so much. वो कोकब का गाल चूमती हुई कमरे में चली गई और खुद कोकब ड्राइंग रूम में टीवी लगा के बैठ गई। अस्सलाम वालेकुम बीबी जी। चंद सेकंड बाद कासिम अली की आवाज़ ड्राइंग रूम के दाखिली दरवाजे से सुनाई दी। वालेकुम अस्सलाम कासिम अली, तुम इस वक्त? कोकब ने इसे शाम गहरी होने का एहसास दिलाया। माफ़ी चाहता हूँ बीबी जी, थका हुआ था इसलिए सो गया, नींद भी वक्त गुजरने का पता नहीं चला, इसलिए कुछ लेट हो गया। वो नजर झुकाए हुए जवाब दिया। It's okay, लेकिन आइंदा के लिए ध्यान रखना, अपने वक्त पर आया करो। कोकब ने इसे हदायत देते हुए ख्वाम का रोब जमाने अपने ड्रामे में रंग भरने की कोशिश की। इंशाल्लाह ऐसा ही होगा, इसने इसे इत्मीनान दिलाया। अच्छा दिखाओ, जाओ, निगाह इस कमरे में, कंप्यूटर पर कुछ काम करिए। कोकब ने लापरवाही से कमरे की सिमत इशारा किया। कमरे में? कासिम अली के कदम रुक गए। हाँ, यहाँ मैं टीवी देख रही हूँ, आज तुम लोग वहीं बैठ कर पढ़ लो। इसने लातलकी से कहा और मजबूरन कासिम अली को कमरे की तरफ कदम बढ़ाना पड़े। कोकब पीछे से देखकर मुस्कुराई, टीवी का वॉल्यूम बढ़ा दिया। लानती पैना, दोनों दी दोनों लानती। दरवाजे पर हल्की सी दस्तक देने के बाद अंदर आ गया। अंदर कमरे में मलगा सा अंधेरा था, वो ठिठक गया। ज़रनिगा बीबी, इसने उलझते हुए पुकारा, लेकिन इसे कमरे में कोई भी दिखाई नहीं दे रहा था। इस हवेली में ज़रनिगा के अलावा भी कुछ लोग बसते हैं। कासिम अली, कंदील की बहकी बहकी और नशीली सी आवाज़ सुनाई दी। कासिम अली यकदम करंट खा के पलटा, मगर कंदील दरवाज़ा मुकफ़्फ़ल कर चुकी थी। कंदील बीबी आप? कासिम अली इसका हुलिया देखकर गुंग हो गया। वो मलके से अंधेरे में भी बहुत वाज़ेह नज़र आ रही थी और इसका हुलिया ऐसा था कि कासिम अली की नज़र जैसे ज़मीन में गड़ गई। वो एक नज़र के बाद दूसरी नज़र देख नहीं पाया। I love you Qasim Ali, I love you. Qandeel बेइख्तियार होकर इसकी तरफ बढ़ी। ये क्या कर रही हैं आप? वो भी कर पीछे हुआ। कासिम अली, मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ, तुम्हें चाहती हूँ, तुम्हारे लिए पागल हो चुकी हूँ मैं। किसी को कुछ पता नहीं चलेगा, घर पे और कोई भी नहीं है, तुम डरो नहीं। कंदील कह रही थी। कासिम अली शशदर सा खड़ा था। इस औरत ने अपने नफ्स की खातिर किस हद तक खुद को गिरा लिया था, वो कभी सोच भी नहीं सकता था। कासिम अली देखो, इत्तफाक से हमारे नाम भी एक से एक है, तुम भी के और मैं भी के, और तुम इसी चीज़ से सोच लो कि हमें भी एक ही होना चाहिए। वो इसे बार बार झंझोड़ कर अपनी सिमत मुतवज्जह कर रही थी। नाम एक होने से नीयत, किरदार और चलन एक जैसा नहीं हो सकता कंदील बीबी। आप अपने आप को इस हद तक गिरा लेंगे, मैं कभी सोच भी नहीं सकता था। इसने जैसे हवासों में आते हुए इसे दोबारा पीछे धकेल दिया। अपने आप को गिरा कर भी अगर तुम मुझे मिल जाओ तो ये सौदा महंगा नहीं है मेरे लिए, तुम्हें पाने के लिए कुछ भी कर सकती हूँ। मैं जानती हूँ हमारी कभी शादी नहीं हो सकती, लेकिन मोहब्बत करने पर तो पाबंदी नहीं है ना। बस एक बार मुझे कबूल कर लो। कंदील इसका गिरेबान हो चुकी थी। मैं ऐसी औरत पर लानत भी नहीं भेजना चाहता कंदील बीबी, जो एक गैर और नामहरम मर्द के सामने इस तरह बिच जाए। कासिम अली के लहजे में हकारत उतर आई। वो चाहता तो इस पर हाथ भी उठा सकता था, लेकिन वो किसी औरत पर हाथ उठाकर खुद को कमज़ोर मर्द नहीं कहलाना चाहता था। कासिम अली, मैं सिर्फ तुम्हारे लिए बिच रही हूँ, सिर्फ तुम्हारे लिए। मैं बदकिरदार और नफ्स का हल्का नहीं हूँ कंदील बीबी, घिन आती है मुझे औरत के इस रूप से जो आप मुझे दिखा रही हैं।
इसने नफरत से सर झटका। कासिम अली, तुम हद से बढ़ रहे हो। वो गुस्से से फनकार इसका नफ्स इसके अंदर जहर बनने लगा। मैं हद से बढ़ रहा हूँ तो माफ़ी चाहता हूँ आपसे, लेकिन मैं आपकी कोई गंदी और गलीज़ ख्वाहिश पूरी नहीं करूँगा। इस काम के लिए आप किसी और का इंतखाब कीजिए। अल्लाह हाफिज़। वो कहकर दरवाजे की सिमत बढ़ गया। नहीं कासिम अली, तुम मुझे इस हाल में छोड़कर नहीं जा सकते। तुम चाहो तो मैं तुम्हें मुँह मांगी रकम दे सकती हूँ, इतनी कि तुम सोच भी नहीं सकते। वो एकदम इसके और दरवाजे के दरमियान हाइल हो गई, लेकिन कासिम अली ने इसकी बात सुनी अनसुनी करते हुए इसे धकेला और दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गया। कासिम अली, वो पीछे से बुलंद आवाज़ में पूरी कुव्वत से चीखी। कासिम अली, मैं तुम्हें मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ूंगी, पछताओगे तुम। वो ज़ोर ज़ोर से चीख रही थी, इसे ठुकराए जाने का दर्द तड़पा रहा था, लेकिन कासिम अली वहाँ से निकलता चला गया। कोकब भी पुकारती रह गई। ਕਿੱਡੀ ਲਾਹਨਤੀ ਤੇ ਕਮੀਨੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦੋਨੇ ਜਣੀਆਂ, ਵੱਡੀ ਤੇ ਬਹੁਤੀ ਲਾਹਨਤੀ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਦੂਜੀ ਦੀ ਵੀ ਤੇ ਰਲ ਕੇ ਸਾਥ ਦੇ ਰਹੀ, ਚਵਲ ਔਰਤਾਂ। वो शायद घर आकर मौलवी साहब को ऐसी शर्मनाक बात ना बताता, मगर अचानक दादी साहिबा की नज़र इसकी कमीज़ फटी हुई की फटी हुई जेब की सिमत उठी और गिरेबान के दो बटन भी टूटे हुए थे। कासिम अली, किसी से झगड़ा हुआ क्या? दादी साहिबा की बात पर मौलवी साहब भी चौंके। नहीं, इसने नफ़ी में सर हिलाया। तो फिर ये तेरी कमीज़ क्यों फटी हुई है? अभी थोड़ी देर पहले तो तुम पहन कर गए थे। वो परेशान हो गए। मौलवी साहब भी अपने बिस्तर से उठकर बैठ गए। बताओ ना कासिम अली, कहाँ गए थे तुम और कहाँ से आ रहे हो? अब की बार इन्होंने खुद पूछा। और कासिम अली ने एक नज़र ने देखने के बाद सर झुका लिया। हवेली गया था, हवेली से ही आ रहा हूँ। इसका जवाब बेहद मुख्तसर था। हवेली? मगर ये सब बोल के घर पे कोई भी नहीं था, सिर्फ कंदील बीबी और कोकब बीबी थी। कासिम अली के अगले जवाब पर मौलवी साहब थक से रह गए। कासिम अली वहाँ से हटकर अपने कमरे में आ गए। इसका ज़हन बुरी तरह मुंतशिर हो रहा था। इसे इस वक्त हर चीज़ बुरी लग रही थी। इसने अपनी कमीज़ उतार कर गुस्से से ज़मीन पर दे मारी। दादी साहब और मौलवी साहब अलग अपने कमरे में परेशान हाल बैठे थे। इस मसले का कोई हल नज़र नहीं मिल रहा था इन्हें। हाथ फिर निगार बीबी ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਭੇਜ ਦੇਣਾ ਲਾਹਨਤੀ ਹੋ। निगाह बेटा, इधर आओ, बात सुनो। मलिक नवाज अहमद ड्राइंग रूम में बैठे थे जब इन्होंने राहदारी से गुजरती निगाह को आवाज़ दी। जी बाबा। वो चिप्स खाते हुए करीब आ गई। हम लोगों को चार दिन हो गए शहर से वापस आए हुए। मेरा ख्याल है कि कासिम अली एक बार भी नहीं आए। इन्हें कासिम अली की गैर हाजिरी पर फिक्र हुई थी। जी, इसने बमुश्किल जी कहा, वरना दिल ही दिल में तो यही जी रहा था कि वो ना आए तो अच्छा है। वो दिन फिर स्कूल में सर खपा के घर आती है तो दो घंटे इसके साथ बंद के बैठना पड़ता है। तो तुमने खुद मुझे क्यों नहीं बताया कि कासिम अली नहीं आ रहा? वो खफगी से बोले। मैंने सोचा कि एक दो रोज़ में आ जाएंगे, इसने मुंह बनाते हुए कहा। अच्छा, वो सुखन या कल्लो को भेजो मेरी तरफ। जी अच्छा, वो कहकर पलट गई। फिर मलिक नवाज अहमद ने कल्लो को मौलवी साहब के घर भेज दिया कासिम अली को बुलाने के लिए, लेकिन कासिम अली ने बहाना कर दिया कि इसकी तबीयत ख़राब है, जब ठीक हुई तो आ जाएगा। अच्छा ठीक है, सुबह हम खुद जाएंगे इसकी तबीयत पूछने। वो कहते वहाँ से उठ के निगाह ज़रनिगाह पाँव पटक के रह गई। ये कासिम अली भी पता नहीं कब जान छोड़ेगा मेरी, इतने दिनों से आज़ाद आज़ाद फिरी थी, अब फिर वही तोक। इसने नागवारी का इजहार किया। तुम जान छुड़ाना चाहो तो एक मिनट में छुड़ा सकती हो, कंदील का नफरत भरे अंदाज में बोली। मगर कैसे आपी? वो झंझला कर बोली। कैसे? ये तो मैं तुम्हें बाद में बताऊंगी, पहले तुम ये बताओ कि मेरा साथ दोगी अपनी जान छुड़ाने के लिए? कंदील ने इसे पक्का करना चाहा। हम्म, दूंगी साथ। इसने अपनी मस्ती और लापरवाही में हामी भर ली। कंदील जहर खंद अंदाज में मुस्कुरा उठी। इसे कासिम अली ने चोट पहुंचाई थी और जाहिर है कि अब इसे कासिम अली को चोट पहुंचानी थी, चाहे इसके लिए इसे कुछ भी करना पड़ता। ज़रनिगा ने इसे पूछा भी, लेकिन कंदील ने फ़िलहाल कोई भी बात बताने से इनकार कर दिया। ਐਨੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਜ਼ਰਨਿਗਾ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਆ ਕੰਦੀਲ ਬੀਬੀ ਨੇ, ਲਾਹਨਤੀ ਔਰਤ ਨੇ।
दरवाजे पे बहुत ज़ोरदार दस्तक हुई। कासिम अली जूते पहन कर देरी से अपने कमरे से बाहर आया। कौन है? इसने दरवाज़ा खोलने से पहले पूछा। मलिक साहब है कासिम अली, दरवाज़ा खोलो। हवेली के ड्राइवर बशीर की आवाज़ थी। कासिम अली ने फ़ौरन दरवाज़ा खोल दिया। मलिक साहब आप यहाँ? इसे अचंभा हुआ। अस्सलाम वालेकुम कासिम अली, हम तुम्हारी अयादत के लिए अंदर नहीं आने दोगे? जी ज़रूर, आइए आप अंदर आइए। कासिम अली एक बुरी लड़की की वजह से बाकी सबके साथ बद अखलाकी से पेश नहीं आ सकता था। इसने इन दोनों को अंदर आने के लिए रास्ता दिया और इन्हें साथ लेकर मौलवी साहब के कमरे में आ गया। दादा साहब देखिए मलिक साहब आए। कासिम अली के बताने पर फ़ौरन उठ बैठे। ज़ह नसीब, आज हमारे घर के भाग कैसे जाग गए। कासिम अली ने इनके बैठने के लिए कुर्सी पेश की। हमने तो सुना था कासिम अली बीमार है, लेकिन हमें तो माशाअल्लाह कहीं से बीमार नज़र नहीं आ रहा। मलिक नवाज़ अहमद ने जो बात दिल में कह डाली। इसकी तबीयत चार पाँच रोज़ पहले ख़राब हुई थी, जिसकी वजह से इस पर थोड़ी सुस्ती और काहली सवार हो गई थी। मैं तो इसे कह रहा था कि शहर चला जाए, वहाँ वहीं हॉस्टल में रहने में ख़र्चा बर्दाश्त कर लूँगा और ये खुद भी वहाँ कोई नौकरी शुरू कर सकता है। मौलवी साहब ने खुद ही तरीके से बात संभालने की कोशिश की। मलिक नवाज़ अहमद नरमी से मुस्कुराए। अगर कासिम अली शहर चला गया तो ज़रनिका को कौन पढ़ाएगा? वो काफ़ी नॉर्मल तरीके से बात कर रहे थे। कासिम अली ने बेसाख्ता मौलवी साहब की तरफ देखा। अगर यहाँ रहेगा तो ज़रूर पढ़ाएगा, लेकिन अगर शहर जाने की तैयारी बन गई तो फिर। मौलवी साहब ने कहते हुए बात अधूरी छोड़ दी। नहीं मौलवी साहब, जब तक ज़रनिका मैट्रिक नहीं कर लेती कासिम अली को कहीं नहीं जाना चाहिए। मैं दरअसल ये चाहता हूँ कि मैट्रिक क्लियर कर ले तो मैं इसे शहर भेज दूँ, वहाँ वो फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेगी और साथ साथ इसे ट्यूशन भी पढ़ाते रहेंगे। शहर में तो कोई भी अच्छा सा ट्यूटर आसानी से मिल सकता है, बस मसला है तो सिर्फ गाँव का, सिर्फ कुछ अरसे की बात है। लेकिन मलिक साहब वो मैं। कासिम अली ने कुछ बोलना चाहा मगर मौलवी साहब ने इसकी बात कर दी। ठीक है मलिक साहब, आप इतना मजबूर करें तो कासिम अली आ जाएगा। अब आपके सामने इनकार तो नहीं कर सकता ना, हो सकता ना। कुछ अरसे बाद शहर चला जाएगा। मौलवी साहब इन्हें साफ इनकार नहीं कर सके। कासिम अली मुट्ठी हाथों की मुट्ठियाँ भींच कर रह गए। मौलवी साहब नहीं इनकार कर सके तो अपनी ज़बान मुँह ਪਾ ਕੇ बैठे रहन, आप इनकार कर देगा। सुनते मेरे मुँह ਚੋਂ मौलवी साहब ही। शुक्रिया मौलवी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। मलिक नवाज़ अहमद खुश हो गए। दादी साहब ने इनके लिए चाय बनाकर अंदर भेजी। चाय पीने के बाद वापसी के लिए खड़े हो गए। रुखसत करके कासिम अली वापस मौलवी साहब के पास आ बैठा, मगर इसका मूड ऑफ था, ये बात वो भी नोट कर चुके थे। कासिम अली, इन्होंने इसके कंधे पर हाथ रखा। दादा साहब, आप शायद इस मसले को इस गहराई से नहीं समझ रहे जिस गहराई से मैं आपको बताना चाहता हूँ, समझाना चाह रहा हूँ। वहाँ जाना मेरा वहाँ जाना ठीक नहीं है, कोई भी फसाद खड़ा हो सकता है। आप क्यों नज़रें चुरा रहे हैं कि चंद रोज़ पहले क्या हुआ था आकर? वो सब ठीक है बेटा, मगर अब ये देखो वो खुद घर चल कर आए। मौलवी साहब भी अजीब कश्मकश का शिकार थे। दौर फिट्टे हाल। कासिम अली ने सख्ती से इनकार भी नहीं कर सकता था क्योंकि वो इसके बुजुर्ग थे और वो थे कि मसलहत निभाते निभाते हर तरफ से आंखें बंद कर चुके थे। ਤੇ ਹੋਰ ਕੀ ਮੁਰੱਵਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਇਹਨੇ ਚਵਲਾਂ ਹੀ ਵੱਢਦਾ ਪਿਆ ਮੌਲਵੀ ਵੀ। ਚੰਨ ਤੇ ਚਕੋਰੀ ਵਾਂਗੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰੀਏ, ਅਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਕਿਉਂ ਕਿਵੇਂ ਡਰ ਕਿਉਂ ਡਰੀਏ, ਪਿਆਰ ਦੀਆਂ ਬਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਤੂੰ ਲੁਕੋ, ਚੰਨ ਸੱਜਣਾ ਵੇ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ ਹੋ, ਢੋਲ ਜਾਨੀਆਂ ਵੇ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ ਹੋ। आज फिर इस गाने ने कासिम अली के कदमों को रुकने पर मजबूर कर दिया। वो ड्राइंग रूम की दहलीज पर खड़ा था और ज़रनिका सामने सोफे पर बैठी टीवी पर तेज़ आवाज़ के साथ ये गाना देख रही थी। अस्सलाम वालेकुम। इसने काफ़ी बुलंद आवाज़ में सलाम किया ताकि वो सुन ले। वालेकुम अस्सलाम, आइए आइए अंदर आइए। ज़रनिका फ़ौरन सोफे से खड़ी होकर वॉल्यूम भी कम कर दिया। आप अपनी किताबें लेकर बाहर लॉन में आ जाए, यहाँ बैठना मुझे अच्छा नहीं लग रहा।
वो कहकर कदम वापस मोड़ चुका था। जरनिका ने इसे पीछे से आवाज़ भी दी, मगर इसने ना सुनी, मज बाहर निकल गया। मजबूरन जरनिका को अपना बैग लेकर बाहर आना पड़ा। मैं तो इतने दिनों से सोच रही थी कि चलो शुक्र है कि मेरा पीछा छूट गया, मगर मुझे नहीं पता था कि आप कब्र तक मेरा पीछा नहीं छोड़ेंगे। जरनिका इसके मुकाबले वाली कुर्सी पर बैठते हुए बुरा सा मुँह बनाकर बोली। कासिम अली ने कोई भी जवाब देने की जहमत गवारा नहीं की। सुना था बीमार हो गए थे आप, बाय the way हुआ क्या था? जरनिका ने बैग से किताबें निकालते हुए शरारत से छेड़ा। ये वक्त बातें करने का नहीं है, इसने ज़ब्त करते हुए कहा। अच्छा तो क्या करने का है? वो फिर बात नहीं। शट अप, मैं बड़ा हूँ आपसे, आपको बात करने की तमीज़ नहीं है क्या? कासिम अली ख्वाम का चिड़चिड़ा हो रहा था। जरनिका का कोई कसूर ना होते हुए भी इसे इस पर गुस्सा आ रहा था। जरनिका हैरत से इसकी सिमत देखती रह गई। कासिम अली ने इतना अरसा हो गया था कभी इस पर गुस्सा नहीं किया, कभी डांट टपट के बात करने की या पढ़ाने की कोशिश नहीं की। हमेशा नरमी से और धीमे लहजे में बात करता। गुस्सा आया भी होता तो ज़ब्त कर जाता, लेकिन इस आज इसका मजाज कुछ और ही कह रहा था। वो वाकई हैरान हुई थी। I am sorry, मैं तो बस मजाक कर रही थी। वो हकीकतन धीमी पड़ गई। मेरे और आपके दरमियान दरमियान मजाक का कोई रिश्ता नहीं है, इसलिए बेहतर है कि अपने काम से काम रखा जाए। कासिम अली हद से ज़्यादा तलख हो रहा था। वो कुछ हो चुका था, इसके बाद वो नहीं चाहता था कि जरनिका इससे बेतकल्लुफ़ होने की कोशिश करे, इसलिए इसे एक हद में रखने के लिए इसने ना चाहते हुए भी इसे डांट दिया। हम्म ठीक है, मुझे अंदाज़ा हो गया कि आपकी तबीयत बहुत ख़राब रही है। Don't worry, आप गुस्सा कर सकते हैं, आपका हक बनता है, आप उस्ताद मोहतरम है मेरे। और संजीदगी से कहते कहते भी मजाक करके और कासिम अली ने दोबारा कुछ भी कहने से खुद को बाज रखा था, क्योंकि इसे पता था कि अब वो इसकी ज़िद में आकर भी इसे तंग करेगी। वैसे भी जिसमें शादी गई थी ना, वो दुल्हन बहुत खूबसूरत थी, लेकिन दूल्हा तो हद से ज़्यादा खूबसूरत और शानदार था। वाह क्या कमाल की जोड़ी थी। मुझे लगता है जब आपकी शादी होगी तो आप भी ऐसे लगेंगे, शानदार पर्सनैलिटी होल्डर। लेकिन मज़ा तब आएगा जब आपकी दुल्हन भी खूबसूरत होगी। वो अपनी धुन में काफ़ी उटपटांग बोल रही थी, लेकिन कासिम अली खामोश था बस। और फिर वो पहले ही ज़्यादा खामोश और मोहतात हो गया था, लेकिन इस दौरान इसके खिलाफ क्या खिचड़ी पकी थी, क्या मंसूबा तरतीब दिया गया था, वो जान ही ना सका। कोई ना कोई तो जाने चढ़े जा। कासिम अली अभी से रोज़ाना लॉन में बैठ कर ही पढ़ाता था, ताकि आने जाने वाले भी देखते रहे कि वो पढ़ा रहा, कोई गलत काम नहीं कर रहा। लेकिन आज इसके लिए मसला हो गया कि हवेली आते आते बारिश शुरू होगी, लिहाजा मजबूरन इसे ड्राइंग रूम में बैठना पड़ा। आज इसके अलावा और जरनिका भी ज़रा चुप चुप सी थी, तो ना अंदर छुट्टी मार लेंदा, एक दिन छुट्टी नहीं कर सकता। मगर कासिम अली ने पूछने की कोशिश नहीं की। तकरीबन आधा घंटा गुजरा था कि जब जरनिका को कंदील ने आवाज़ देकर बाहर बुलाया और जरनिका को ना चाहते भी वहाँ से उठकर जाना पड़ा। कासिम अली इसके इंतज़ार करने लगा, लेकिन चंद सेकंड बाद जरनिका के बजाय कंदील ज़रूर आ गई। कासिम अली से देखकर यकदम करंट खा के उठ खड़ा हुआ। इसके चेहरे पर अजीब सी मुस्कुराहट थी। कैसे हो कासिम अली? वो काफ़ी तमस्खराना लहजे में पूछ रही थी। आप आ, आ, आप यहाँ? वो कुछ कह नहीं पा रहा था। चंद रोज़ पहले मैं तड़पी थी कासिम अली, आज तुम तड़पोगे। इस रोज़ तुमने मेरी नहीं सुनी थी, आज तुम्हारी कोई भी नहीं सुनेगा, आज तुम्हारी बारी है। मुझसे किसी अनहोनी का अलार्म दे रही थी। कासिम अली के जहन में ख़तरे की घंटी बजी। वो वहाँ से निकल जाना चाहता था, लेकिन कंदील भी पूरी तैयारी के साथ खड़ी थी। उसे आसानी से भला कैसे जाने दे सकती थी। इसने कासिम अली को पूरी कुव्वत से पीछे धकेला और उसको नोचने खसोटते हुए शोर मचा दिया। बस दो मिनट की बात थी और हवेली के तमाम लोग जमा हो गए। फ़ाखरा बेगम कोकब, मलिक खुर्शीद अहमद, घर के मुलाजमीन और जरनिका भी वहाँ भागी आई और सब भी फटी फटी आंखों से देख रहे थे। कंदील का दुपट्टा नीचे कारपेट पर गिरा हुआ था। खुद वो बुलंद आवाज़ से रो रही थी और कासिम अली शुश्तर सा आंखें फाड़े इसका ये ड्रामा देख रहा था। क्या हुआ, सब यहाँ क्यों जमा? मलिक इम्तियाज़ अहमद की आवाज़ पर सब लोगों में एक सनसनी सी दौड़ गई। उनको देखकर सारे मुलाजिम एक तरफ पे हो गए। ड्राइंग रूम के अंदर का मंजर देखकर मलिक इम्तियाज़ अहमद की भवें तन गई। बाबा!
कंदील रोती हुई लपक कर इनके सीने से लग गई। कासिम अली ने मुझे अकेले देखकर मेरी इज़्ज़त पर हाथ डालने की कोशिश की, मेरा दुपट्टा छीना मुझसे, अगर मैं शोर न मचाती तो ये ये न जाने क्या। ये कहते हुए एकदम हिचकियों से रोने लगी। फिर कोकब और फ़ाखरा बेगम का वावेला भी शुरू हो गया, जबकि मलिक इम्तियाज़ अहमद का खून खौल उठा। इन्होंने आओ देखा न था, खून ख्वार अंदाज में आगे बढ़ते हुए इसे एकदम गिरबान से दबोच लिया और एक ज़ोरदार मुक्का इसके मुंह पर रसीद किया। ताया जी, ज़रनिगा बेसख्ता कासिम अली की चोट पर बिलबिला उठी, लेकिन कोकब ने इसका बाजू खींचते हुए इसे खामोश करवा दिया। ये और बात थी कि मलिक इम्तियाज़ अहमद ने इसकी आवाज़ पर कोई ध्यान नहीं दिया। भाई साहब ये क्या करें आप? मलिक नवाज़ अहमद भी इनके साथ ही डेरे से उठकर आए थे, लेकिन वो बाहर फ़ोन सुनने के लिए रुक गए थे, मगर जब अंदर आए तो दंग रह गए। मैं मार डालूंगा इस कमीने को, इसने मेरी इज़्ज़त पर हाथ डालने की कोशिश की है, इसने मेरी बेटी पर बुरी नज़र डाली, इसने ये भी नहीं सोचा कि ऐसी हरकत कहाँ कर रहा है, मैं इस बेगैरत का खून पी जाऊँगा। उसे गिरेबान से पकड़ कर झंझोड़ रहे थे। मैंने ऐसी कोई हरकत नहीं की जिसकी वजह से आपकी इज़्ज़त। बकवास बंद करो, तुम कहना क्या चाहते हो कि तुमने ऐसी हरकत नहीं की तो क्या मेरी बेटी झूठ बोल रही है? ऐसे शर्मनाक झूठ वो भला क्यों बोलेगी, क्योंकि वो कमीनी ही है। मलिक इम्तियाज़ ने इसे मज़ीद थप्पड़ घूंसे रसीद किए, लेकिन मलिक नवाज़ अहमद फ़ौरन सामने आ गए। भाई साहब ये क्या कर रहे हैं आप, पहले सारी बात तो सुन लेंगे आखिर हुआ क्या है। इन्होंने इनका हाथ रोकने की कोशिश की। मैं सुन चुका हूँ सारी बात, मुझे और कोई बात नहीं सुननी। अपनी आंखों से अपनी बेटी को नंगे सर देखा है, जलील कमीने की जुर्रत कैसे हुई मेरी बेटी पर हाथ डाले। मलिक इम्तियाज़ की आंखों में खून उतरा हुआ था। दादा मौलवी साहब ਭੇਜ ਲਵੇ ਇਹਨੂੰ ਹੋਰ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਦੂਜਿਆਂ ਦੀ ਕੁੜੀਆਂ। मलिक साहब मैंने कुछ नहीं किया, मैंने मैं बेकसूर हूँ, मैंने कभी भी इन पर बुरी नज़र नहीं डाली, ये सब झूठ है, ड्रामा, मैंने कुछ नहीं किया, मुझ पर कीचड़ उछालने के लिए सब किया गया। कासिम अली ने अपनी सफाई में बोलने की कोशिश की। तुम कैसे कह सकते हो ये सब झूठ है, क्या सबूत है तुम्हारे पास? मलिक नवाज अहमद ने इसे बोलने के लिए मौका दिया, लेकिन कासिम अली बेबस था। इसके पास कोई ऐसा सबूत नहीं था कि अपनी सफाई देने के लिए कुछ कहता। इसका दिमाग बंद हो रहा था जब अचानक डूबते को तिनके का सहारा के मुस्ताक से जरनिगा का ख्याल आया। जरनिगा इसी की तरफ देख रही थी, लेकिन इसकी मोटी मोटी आंखों में आंसू की नमी तैर रही थी। आप आप जरनिका बीबी से पूछ लें, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, ये थोड़ी देर पहले मेरे पास ही थी, मैंने पढ़ा रहा था कि बाहर से कंदील बीबी ने इन्हें बुला लिया और इनको भेज कर खुद अंदर आ गई। जरनिका बीबी बताइए ना आप, मैं मैं सच कह रहा हूँ, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, प्लीज़ बताइए मलक साहब को, मैं बेकसूर हूँ, मेरा दामन मेरा किरदार साफ़ है, मेरी नीयत में कोई खोट नहीं, मेरा ज़मीर ज़िंदा, आप आप मुझे अच्छी तरह जानते हैं मैं ऐसा नहीं हूँ। जरनिका बीबी खुदा के लिए एक बार बोलिए तो सही। जी तो गाइस यहाँ पे एपिसोड इख्तिताम को पहुँची। कैसा लगा आपको न्यू नावल का फर्स्ट पार्ट, अपनी राय का ज़रूर इजहार कीजिएगा। अभी हम कमेंट सेक्शन की तरफ चलते हैं, then video and करेंगे, ठीक है। सहर इकबाल अच्छा नावल है। राजा राफ़े सिस्टर अरीज आपकी वॉइस बहुत अच्छी है, thank you very much. Malik Saba का कमेंट है, नावल का फर्स्ट पार्ट बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग था, बहुत ज़्यादा मज़ा आया सुनकर। अच्छा वो मूसा ईसा वाले नावल की बात कर रही हैं, इफ़्फ़त सहर वाले की। रानी का करेक्टर अच्छा था, मूसा का भी, लेकिन ये ईसा का करेक्टर मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया है। कैसे अपनी माँ से बात कर रहा था कि वो उसकी माँ, कितना दिल था रानी और ईसा की शादी हो जाए। मूसा रानी दोस्त बहुत मुझे बहुत पसंद आई दोस्ती उनकी। ये ज़ेबा वो तो कुछ ज़्यादा ही मगरूर थी। ईसा का करैक्टर तो मुझे खुद नहीं पसंद आया, ਇਹਨੂੰ ਬਸ ਛਿੱਤਰਾਂ ਦੀ ਕਮੀ ਸੀ ਨਾਵਲ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਉਹਦੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੀ ਮਗਰੂਰ ਤੇ ਸੀ ਨਾ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਕੱਸ ਬਲ ਉਹੀ ਕੱਢੇਗੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਖੂਬੀਆਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ ਸੀ। कहते ना हाँ चमकती सी सोना नहीं होती, तो चमक चमक तो हो रहा ना अट्रैक्ट। ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਜੁੱਤੀਆਂ ਵੀ ਤੇ ਆਪ ਹੀ ਖਾਧੀਆਂ। रानी को बातें सुना रही थी, लेकिन मूसा ने भी उससे अच्छे से जवाब दिया। रानी इकोनॉमिक्स पढ़ रही है, ईसा उससे इम्प्रेस हुआ, लेकिन उससे ज़ेबा ने अच्छा कंट्रोल किया था। वो तो माँ के सामने भी कैसे बोल रहा था कि मुझे ज़ेबा से ही शादी करनी है। ਤੇ ਹੋਰ ਕੀ, ज़ेबा ने ਤਾਈ ਨੇ ਤੇ ਤਾਈ ਦੀ ਧੀ ਨੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਪਾਇਆ ਸੀ। बेचारी रानिया मूसा तो उसे ईसा की पसंद नापसंद बता रहा था कि उससे उससे इम्प्रेस हो, लेकिन ये ईसा, ये ज़ेबा की माँ भी उसकी जैसी थी। ਤੇ ਹੋਰ ਕੀ, ਮਾਵਾਂ ਧੀਆਂ ਇੱਕੋ ਜਿਹੀਆਂ ਸੀ। कैसे उसने बोला कि पहले रानी की शादी करो तभी ज़ेबा की शादी, फिर मूसा के साथ रिश्ता कर दिया रानिया मूसा की अम्मी ने। मूसा को रानी की फ़िक्र हो रही थी, इसकी बेचारी की किसी ने उसकी मर्ज़ी तक नहीं पूछी थी। ਬਾਅਦ 'ਚ मूसा ने भी तो ਚਵਲਾਂ ਹੀ ਮਾਰੀਆਂ ਸੀ। बाकी एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग थे। अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे, आमीन सुम्मा आमीन। दुआ में याद रखें। नबिया खान, ਅੱਬਾ ਚਲੇ ਗਿਆ। ਆਹੋ ਅੱਬਾ ਚਲਾ ਹੀ ਗਿਆ ਸੀ, ਟੁਰ ਗਿਆ ਸੀ, ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਅੱਬਾ ਕਿਸ ਟਾਈਮ ਟੁਰਿਆ ਉਹਦਾ। साइम वहीद, साइम वहीद, वाह क्यूट बेबी, बहुत अच्छा नावल था। Thank you very much मेरे बेबी के लिए भी और नावल के लिए भी। साइम वहीद, साइम वहीद सिस्टर आपकी वॉइस बहुत अच्छी है, good episode, thank you. Taha Adeel, so sweet, ज़बरदस्त एंडिंग, लवली स्टोरी। राजा राफे, ज़बरदस्त novel, Raja Rafe good job sister reach, thank you. Adil Adil novel बहुत अच्छा लगा। ये बात हो रही है वो कमरोश वाले नावल की, मतलब वो जो रिवेंज वाला था ना। Ayesha Asif, it it was good entertainment, thank you reach, welcome. Saira Riaz बहुत अच्छा। सुमेरा अरशद बहुत अच्छा नावल है, thank you reach, welcome. Hania Salman very good story, new है हानिया सलमान। नजमा निसा नाइस। तो गाइस कमेंट सेशन इख्तिताम को पहुंचा। कैसा लगा आपको नावल की फर्स्ट पार्ट? अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। इंशाल्लाह जल्दी रीड करेंगे लास्ट पार्ट भी। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें, मुझे भी इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।